कि Sanskrit को मैंने नहीं चुना, Sanskrit ने मुझे चुना। यदि मुझसे कोई पूछता था कि तुम्हें क्या गिफ्ट चाहिए इस बर्थडे को, तो मैं उनसे बोलता था कि ये पुराण फलाना मेरे पास है नहीं, तो आप ये मुझे दे दो। ब्रह्म पुराण, विष्णु पुराण, स्कंद पुराण, ब्रह्म वैवर्त पुराण, वामन पुराण, नरसिंह पुराण, कूर्म पुराण, श्रीमद् भागवत महापुराण तो है, और स्कंद पुराण, पद्म पुराण, गरुड़ पुराण इत्यादि पुराण जो है ये मैं पढ़ चुका हूँ। हम देखते हैं कि नासा जैसी जो अंतरिक्ष अनुसंधान कंपनी है, एजेंसी है, वो भी यदि किसी को परिनिष्ठित भाषा, शुद्धतम भाषा मानती है, उस भाषा को Sanskrit के रूप में स्वीकार किया जाता है। अकेले जर्मनी में Sanskrit की चौदह यूनिवर्सिटीज़ हैं। आप साठ को इंग्लिश में बोलते हैं सिक्सटी, और Sanskrit में जब आप आते हैं तो उसको बोलते हैं षष्ठी।
षष्ठी।
मेरा इकोनॉमिक्स सबसे बुरा था, तो चूंकि इकोनॉमिक्स में मेरी बैक लग गई। उत्कृष्टतरा सखी इदानीम सा अस्ति, ये दोस्ती आगे बढ़ती गई।
ये दोस्ती रिश्तेदारी में बदल गई।
<laughs> कि मैं तुम्हारे लिए किसी पूजा पाठ का ऐसे आयोजन कर दूंगा।
आपके दोस्त से बोला कोई तांत्रिक बन के।
मेरे दोस्त से बोला हाँ कि मैं आपके लिए ऐसे किसी पूजा पाठ का आयोजन करूंगा, उस व्यक्ति मेरे मित्र से बोलता है, और और आपको क्या करना होगा कि चूंकि ये लड़की एक विशेष वशीकरण जाल में है और जिस लड़के के साथ ये है उसने उसको फंसा लिया है, तो यदि आपको उसको वास्तविक रूप में पाना है तो पहले उस माया जाल को तोड़ना पड़ेगा।
हम्म। हम्म।
ये मेरे मित्र से उसने बोला, जो तांत्रिक था, जो पूजा पाठ करने की बात बोल रहा था, उसने बोला कि ये माया जाल तोड़ना पड़ेगा और वो जो तुम्हारी प्रेमिका है वो तुम्हें वापस प्राप्त हो जाएगी, वापस मिल जाएगी, और उसके लिए तुम्हें एक खर्चा आएगा, एक पूजा करनी पड़ेगी।
हम्म।
और मेरे मित्र को के सामने उसने लगभग पचास हज़ार रुपये की पेशकश रख दी। एक श्लोक है कि उदये सविता ताम्रः ताम्रः एवास्तमेति च संपत्तौ च विपत्तौ च महताम एक रूपता। मतलब है कि सूर्य जैसे उगते समय भी लाल रंग का होता है और अस्त होते समय भी लाल रंग का होता है, उदय और अस्त में उसका रूप बदलता नहीं है, सेम होता है। ऐसे ही जो महान लोग होते हैं, जो अपने जीवन में कुछ बड़ा करना चाहते हैं, कुछ हासिल करना चाहते हैं, उनको अपनी विपत्ति के समय और अपनी संपत्ति के समय, अपने दुख के समय और अपने सुख के समय एक रूप होना चाहिए, कभी भी धैर्य को नहीं खोना चाहिए।
नमस्कार दोस्तों, तो SAFAR - The Podcast में आज के जो हमारे guest हैं, मेरे बहुत अच्छे मित्र हैं, युवा साहित्यकार हैं, Sanskrit के स्कॉलर हैं, बहुत सारे उनको ग्रंथों का, उपनिषद का ज्ञान है। अपनी हिंदी की जो कविताएं हैं और जो भी उनकी रचनाएं हैं, उनके बदौलत कई सारे उनको अवार्ड से भी नवाजा गया है। इसके साथ साथ वो एक बेहतरीन यूट्यूबर हैं जो दो यूट्यूब चैनल चलाते हैं, Sahitya Adhyayan और The Sanskritians के नाम से, और थ्री एम CLUB के मार्केटिंग हेड भी है, को फाउंडर हैं, जो शुरुआती दौर से अभी तक साथ हैं।
तो स्वागत है Shivam Singh Sisodiya का। कैसे हैं शिवम?
धन्यवाद अमर, बहुत बढ़िया।
क्या चल रहा है शिवम आजकल लाइफ में?
अभी फ़िलहाल टीचिंग कर रहा हूँ, Sanskrit ही पढ़ा रहा हूँ। Sanskrit मेरा विषय रहा है शुरुआत से ही, तो Sanskrit ही पढ़ा रहा हूँ और साथ साथ कविताएं कर रहा हूँ। आए दिन आप देख सकते हो मेरे सोशल मीडिया अकाउंट्स पे कि बहुत भरसक रूप से कार्यक्रम कर रहा हूँ, भरपूर कर रहा हूँ।
जी।
हर दूसरे दिन में कहीं ना कहीं पहुँच जाता हूँ, कहीं ना कहीं से बुलावा आ जाता है।
क्या बात, क्या बात है।
कविताओं के क्षेत्र में हो, चाहे साहित्य के क्षेत्र में हो, चाहे Sanskrit के क्षेत्र में हो, लगातार चल रहा है।
Sanskrit क्या शुरू से पहले से डिसाइडेड था करियर Sanskrit में बनाने वाले हो, या फिर कुछ वक्त ने किया कुछ हसीन सितम और Sanskrit के साहित्यकार और Sanskrit के विद्यार्थी बन गए हम?
सितम तो ये हुआ, सितम Sanskrit ने नहीं किया, सितम आ, मेरे साथ ये हुआ कि कुछ चुनाव मेरे बीच जो मैंने अपनी लाइफ में किए वो थोड़ा सा समस्या पैदा कर गए। और चूँकि Sanskrit को मैंने नहीं चुना, Sanskrit ने मुझे चुना।
हम्म।
मैं इस बात को आपको एक ऐसे समझा सकता हूँ कि अगर मैं शुरुआत से बताऊँ तो शुरुआत से Sanskrit ये है कि Sanskrit का बीज जो मेरे अंदर अंकुरित हुआ है वो मैं बोल सकता हूँ कि मेरे ननिहाल में हुआ है। मैं बचपन से ही चूँकि नानी के यहाँ अपने ननिहाल में रहने के लिए चला गया था।
कहाँ था आपका ननिहाल?
मेरा ननिहाल है भिंड, तो भिंड में मैं रहा हूँ और हमारे पास में ही प्रतिदिन का नियम था, रामायण का पाठ हुआ करता था। धार्मिक फैमिली थी, मेरे नाना जी मुझे रामायण के पाठ में भेजा करते थे।
जी।
तो वहाँ से हिंदी भाषा के प्रति, चूँकि रामायण रामचरितमानस हमारा हिंदी भाषा का महाकाव्य है, तो हिंदी भाषा के प्रति, शुद्ध हिंदी भाषा के प्रति, धर्म के प्रति और अध्यात्म संस्कृति के प्रति ये बीज अंकुरित होना प्रारंभ हो गए थे। जब मैं उम्र आपको बताऊं, मेरी उम्र रही होगी, आ, मैं फिफ्थ क्लास में था उस वक्त, फिफ्थ क्लास से भी छोटा था शायद, लगभग लगभग आठ दस साल की उम्र से ही मैं रामचरितमानस के पाठ में जाया करता था। और एक और भी कारण रहा है इसमें कि हमारे नाना जी जो थे उनके पूर्व समय की बात मैं आपको बता रहा हूँ, उनके जो पूर्वज वगैरह थे उस समय से हमारे यहाँ पर भिंड में काम होता था जिल्द साज।
जी।
जिल्द साज आज के टाइम में हम इंग्लिश में बोले तो बाइंडिंग्स, बुक बाइंडिंग्स, जिल्द, जिल्द साज, जिल्द का काम करते थे।
जिल्द, जिल्द बोलते हैं जैसे, जी,
तो उस दौरान बड़े बड़े ग्रंथ जो थे हमारे नाना जी के यहाँ पर आया करते थे बाइंडिंग के लिए।
बाइंडिंग के लिए।
भगवत गीता हुई, महाभारत हुई, रामायण हुई, पुराण हुए अलग अलग, या अकाउंट्स की बुक हुई। मेरे नाना जी खुद भी अकाउंटेंट थे। हाँ, तो इस प्रकार से उनका ये काम था कि वो बाइंडिंग्स किया करते थे नाना जी के पिताजी। तो ऐसा हुआ कि कई बुक्स हमारे यहाँ पर रह भी जाती थी, लोग ले जाना भूल जाते थे, समय बीत जाता था।
जी।
तो ऐसी कई पुरानी पुरानी बुक्स थी जो आज से लगभग लगभग सौ डेढ़ सौ वर्ष पुरानी पुरानी बुक, जिनको मैं आज देखता हूँ मेरे पास धरोहर रूप में संरक्षित हैं, तो उनकी हालत देखता हूँ मैं, लेकिन मेरे पास मैंने आज भी स्टोर करके रखा हुआ है यादों के रूप में, क्योंकि मेरी प्रारंभिक सीढ़ी ही वही थी।
हम्म।
तो ऐसे ही मेरे हाथ में वही ननिहाल में एक बुक लगी, जो बुक बहुत पुरानी बुक है और श्रीमद् भागवत पर कमेंट्री है वो और हिंदी भाषा में है।
हिंदी में।
तो मैंने उसको पढ़ना प्रारंभ कर दिया। मैं उस समय रहा होऊँगा चौथी या पाँचवीं कक्षा में, हिंदी हिंदी में थी और उसे लगातार पढ़ते रहने से, चूँकि Sanskrit निष्ठ हिंदी शब्दों का प्रयोग उसमें था, तो मेरी हिंदी बहुत ज़्यादा बेटर हो गई उसको पढ़ने से, लगातार पढ़ने से।
हम्म। ये किस समय की बात है, किस कक्षा में होंगे आप?
ये ये मैं लगभग लगभग फोर्थ या फिफ्थ क्लास में रहा हूँ और हिंदी बहुत अच्छी हो गई। इसका असर उस समय मेरे हिंदी विषय पर देखने को मिला। और फिर उसके बाद सिक्स्थ क्लास से जब Sanskrit सिलेबस में शामिल हो गया, मैं ग्वालियर वापस आ गया अपने घर पर रहने के लिए, ननिहाल छोड़कर।
जी।
और उसके बाद फिर Sanskrit के मेरे क्लासेस में, Sanskrit के मेरे विषय में मुझे इस चीज़ का बड़ा बड़ा प्रभाव देखने को मिला कि मेरी Sanskrit बेटर होती जा रही थी और मेरे अंदर रुचि बहुत जागृत होती जा रही थी। और इसी के परिणाम स्वरूप फिर मैंने अपने यहाँ पुराणों का संकलन करना प्रारंभ कर दिया। जैसे मैं छोटा था, बचपन था, और अक्सर बच्चे अपनी पॉकेट मनी का प्रयोग जो करते हैं, मैं वह प्रयोग नहीं करता था। मैं खिलौने नहीं लेता था अक्सर अपने लिए। मैं मैं ये देखता था कि मेरे संकलन में कौन सा पुराण बाकी है, मैं उस पुराण को लेकर आता था।
अच्छा।
और दूसरी बात, यदि मुझसे कोई पूछता था कि तुम्हें क्या गिफ्ट चाहिए इस बर्थडे को, तो मैं उनसे बोलता था कि ये पुराण फलाना मेरे पास है नहीं, तो आप ये मुझे दे दो।
कुछ नाम बताएँगे कौन कौन से पुराण आप पढ़ चुके हैं?
हाँ बिल्कुल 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 बिल्कुल। तो मेरे संकलन में मेरे घर पर है ब्रह्म पुराण, विष्णु पुराण, स्कंद पुराण, ब्रह्म वैवर्त पुराण, वामन पुराण, नरसिंह पुराण, कूर्म पुराण, श्रीमद् भागवत महापुराण तो है, और स्कंद पुराण, पद्म पुराण, गरुड़ पुराण इत्यादि पुराण जो है ये मैं पढ़ चुका हूँ। इनके साथ साथ Sanskrit के अन्य ग्रंथ भी है, गर्ग संहिता है और मनुस्मृति इत्यादि है।
अभी भी काफ़ी पुराण बचे हुए हैं।
आ, कुछ एक दो लगभग लगभग पंद्रह सोलह पुराण मैं पढ़ चुका हूँ अठारह में से।
तो मुझे कौन सा गिफ्ट करना है अब आपको?
<laughs> मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप विष्णु पुराण एक बार अवश्य पढ़ें।
अच्छा।
कारण बता देता हूँ। कारण ये कि हमारे देश की जो भौगोलिक संरचना है उसके बारे में जो एंशिएंट इंडिया में बताया गया, हमारे लेखकों ने बताया स्क्रिप्चर्स के अंदर, आप उसका ऑथेंटिक स्वरूप देख पाएंगे। पूरे भूगोल का वर्णन आज से हज़ारों वर्ष पहले कैसे विष्णु पुराण के अंदर किया गया है, ये वास्तव में काबिल तारीफ़ है और इस पर हमारे देश को और युवा पीढ़ी को शोध करने चाहिए। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा और अगर संभव हुआ तो निश्चित तौर पर आपको अगली बार ये गिफ्ट जो है मैं आपको दूंगा।
आपके कुछ मित्र हैं जिनसे हमने बात करी और कुछ उन्होंने आपके लिए वीडियो में मैसेज, वीडियो संदेश भेजा है। वीडियो संदेश को चलचित्र संदेश कहेंगे क्या?
हाँ बिल्कुल, चलचित्र जो है हम वीडियो को बोल सकते हैं।
जी, तो मैं पहला वीडियो चला देता हूँ।
कई हैं। अरे वाह।
हाँ, कई है।
मैंने एक जगह पर पढ़ा था कि जो Sanskrit और संस्कृति से जुड़े हुए लोग होते हैं वे कभी डिप्रेस्ड नहीं होते हैं, वे कभी हताश निराश नहीं होते हैं।
विकास।
वे क्रोध, लालच, लोभ, ये सारी चीज़ों का शिकार भी नहीं होते हैं। वे भोग विलास वाले प्रपंचों से दूर रहते हैं। उनका स्वभाव बिल्कुल एक संत की भांति हो जाता है। कुछ ऐसे ही स्वभाव वाले हैं हमारे बड़े भैया शिवम जी। और जब एक संत का स्वभाव और कवि हृदय दोनों मिलते हैं तो सोने पे सुहागा वाली बात हो जाती है। और जब ये आ, संत स्वभाव और कवि हृदय दोनों मिलकर जो चरित्र बनता है वो एक पूजनीय चरित्र हो जाता है। इसी तरह से हमारे प्रिय भैया शिवम जी भी हमारे लिए बहुत पूजनीय है, बहुत प्यार लौटाते हैं हम पर। आ, बहुत सारी शुभकामनाएँ भैया के लिए, बहुत सारा प्यार Shivam Sisodiya जी।
विकास बहुत प्यारा बच्चा है और अच्छा कर रहा है अभी कविताओं के क्षेत्र में और निरंतर जुड़ा रहता है, पूछता रहता है हिंदी में जहाँ कहीं भी उसे लगता है।
बहुत सारे प्यारे बच्चे हैं आपके <laughs> जो आपसे गाइडेंस ले लेते रहते हैं हिंदी के मामले में। तो हिंदी और Sanskrit की कुछ बात कर लेते हैं। Sanskrit के बारे में कुछ ऐसी चीज़ें हमारे व्यूअर्स को बताइए कि उन्हें पता नहीं है और वो बहुत इंपॉर्टेंट है। मतलब Sanskrit की एक वर्ल्ड इंटरनेशनल लेवल पर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, वो आप हमारे ऑडियंस को बता दीजिए।
तो Sanskrit की विशेषता तो सबसे पहले मैं ये समझता हूँ कि आप मूल रूप से हमारे विश्व के अंदर जो भी ज्ञान निहित है उसका जो बेस है ना, आधार, उस कॉन्सेप्ट को हम Sanskrit Literature के अंदर ही पाते हैं। यदि हम देखें, हम विज्ञान की बात करते हैं, हम गणित की बात करते हैं, तो अगर हम प्रारंभ करें शुल्ब सूत्र, जिसको हम प्रमेय बोलते हैं, इंग्लिश में थ्योरम्स बोलते हैं गणित के अंदर, वो हमें शुल्ब सूत्र के नाम से बौधायन के शुल्ब सूत्र के अंदर प्राप्त होती है। यदि हम ज्यामिति बोले, ज्योमेट्री, तो वो भी हमें हमारे मैथमेटिशियंस जो हैं रामानुज हो गए, साथ ही साथ हमारे वराहमिहिर हो गए, आर्यभट्ट ने ज़ीरो का, शून्य का आविष्कार किया।
ज्योमेट्री जी, आर्यभट्ट
इसके साथ ही Sanskrit के अंदर बहुत सारे ऐसे कॉन्सेप्ट्स हैं, चाहे आप आयुर्वेद की बात कर लें, चाहे आप विज्ञान की बात कर लें, चाहे आप कलाओं की बात कर लें। यदि हम साइंस और साइंस और क्या बोल सकते हैं कि विज्ञान और गणित को छोड़कर यदि हम कलाओं की बात भी करें तो आज के समय में जो अभिनय कला है, जिसको हम बॉलीवुड या हॉलीवुड की मूवीज़ में देखते हैं, तो उसका सबसे पहला प्रयोग या उस दर्शन, उस सिद्धांत का प्रारंभ हमारे भारत देश से हुआ।
हम्म।
आपने मूवी में सॉन्ग सुना होगा नाटू नाटू, लेकिन इस नाटू के पीछे भारत की क्या परंपरा काम कर रही है, ये देखने वाली बात है। इसमें Sanskrit का बहुत बड़ा योगदान है। नाट्यशास्त्र भरत मुनि के द्वारा रचा गया। नाट्यशास्त्र में सारे कॉन्सेप्ट्स हैं एक्टिंग को लेकर।
आप वहाँ पाते हैं कि नौ रसों के अंदर सारी अभिव्यक्ति बताई गई है और उन नौ रसों से नाट्य शब्द से ही नाटू का निर्माण हुआ है।
हम्म।
यानी वो हमारी भारतीय संस्कृति का और Sanskrit का द्योतक है, Sanskrit को लेकर चल रहा है। और फिर वो नामांकित नाम मनोनीत हुआ, पुरस्कार प्राप्त हुआ। ये तो भारतीय संस्कृति के लिए गौरव वाली बात हुई, Sanskrit भाषा के लिए गौरव वाली बात हुई। कला के क्षेत्र में भी Sanskrit भाषा ने ही दुनिया को कला सिखाई। गणित के क्षेत्र में दुनिया को गणित हमारे Sanskrit ने दिया। इसके अतिरिक्त आयुर्वेद हमारे Sanskrit ने दुनिया को दिया। यदि हम संगीत की बात करें तो संगीत का जन्म भी Sanskrit भाषा से हुआ है, सामवेद से।
सामवेद से।
हम जो सा रे गा मा पा धा नी, ये जो सुर सुनते हैं, इनके अपने अपने बोल सकते हैं हम, ये एक शॉर्ट फॉर्म्स हैं, इनके अपने अपने ब्रीफली डिस्क्रिप्शंस हैं। जैसे सा जो है इसका स्वरित है, रे जो है उसका रेवत है, धा जो है उसका धैवत है। इस प्रकार से हर स्वर का अपना एक फुल फॉर्म है और उनमें किस स्वर को आपको ऊपर ले जाना है, किस स्वर को नीचे ले जाना है, इसका पूरा बेसिक कॉन्सेप्ट चलता है। तो Sanskrit के माध्यम से हम हर एक ज्ञान का मूल प्राप्त कर सकते हैं। इसमें शोध की आवश्यकता है और भारत को यदि विश्वगुरु बनाना है तो निश्चित तौर पर युवाओं को Sanskrit के क्षेत्र में काम करना चाहिए। इसके अतिरिक्त Sanskrit में आप देखें तो बहुत सारी विशेषताएं हैं। Sanskrit का व्याकरण पूरी तरीके से परिनिष्ठित है, शुद्ध है। Sanskrit में जो लिखा जाता है वही बोला जाता है और वही पढ़ा जाता है। कहीं भी प्रोनाउंसिएशन में कुछ भी साइलेंट नहीं होता, कुछ भी वायलेंट नहीं होता।
हम्म। क्या बात है।
यदि Sanskrit में आप किसी को गाली भी देंगे तो वो भी शोभनीय, ये Sanskrit की विशेषता है।
कोई एग्जाम्पल कोई एग्जाम्पल गाली का?
एग्जाम्पल आप बोल दें किसी को धूर्त तो स्वीट लगेगा, मतलब ऐसा नहीं लगेगा कि बहुत ज़्यादा दुष्ट है ना। और इस प्रकार के शब्द बोल देते हैं।
और प्यार से लोग भी बोल भी देते तुम बड़ा तुम बड़े दुष्ट हो।
हाँ, हमारे कन्हैया को गोपियाँ बोला करती थी, है ना। एक माँ है यशोदा मैया है, वो अपने लाला को बोला करती थी, दुष्ट है, धूर्त है, चपल है, चतुर है, छलिया है।
हम्म।
तो Sanskrit एक भाषा जो है, Sanskrit मधुरता की भाषा है, Sanskrit शुद्धता की भाषा है, परिनिष्ठता की भाषा है। वहाँ पर कुछ भी अशोभनीय नहीं है, सब कुछ शोभनीय है। ये Sanskrit की विशेषता है। इसके अतिरिक्त Sanskrit में आप सबसे कम शब्दों में अपनी बात को खत्म कर सकते हैं। Sanskrit के अंदर आप शब्द रूप और धातु रूप का ऐसा प्रयोग करते हैं कि शब्द बंधा रहता है अपने आप में, तो आपको अलग से बहुत सारे शब्दों का प्रयोग नहीं करना पड़ता। और ये होने के कारण हर एक शब्द में चूंकि अपना व्याकरण चल रहा है, हर एक शब्द में, हर एक शब्द में अपना व्याकरण चलने के कारण यदि आप उन शब्दों को आगे पीछे भी कर देंगे तब भी वाक्य का अर्थ बदलेगा नहीं। उदाहरण के लिए यदि मैं हिंदी में बोलूं कि राम बाजार जाता है, यदि मैं इसके बाजार की जगह राम को रख दूं और राम की जगह बाजार को रख दूं तो वाक्य का अर्थ परिवर्तित हो जाएगा और निरर्थक हो जाएगा वो, है ना।
बिल्कुल।
लेकिन Sanskrit में चूंकि राम के साथ अपनी विभक्ति लगी है, राम करता है, बाजार के साथ अपनी विभक्ति लगी है क्योंकि बाजार कर्म है, इसी कारण आप बाजार को राम की जगह रख दें, राम को बाजार की जगह रख दें, तब भी अर्थ में कोई परिवर्तन नहीं है।
इसका सेंटेंस बता के बताएंगे?
इसका सेंटेंस इस तरीके से बनेगा कि जैसे आपने बोला राम बाजार जाता है, तो मैं इसको ऐसे बोलूँगा कि रामः, चूंकि प्रथमा विभक्ति लगी है, करता है, रामः बाजार के लिए मैं बोलूँगा बाजार जाता है तो गो टू, टू लग रहा है इसलिए द्वितीय विभक्ति आएगी। बाज, आपणम, बाजार को बोलते हैं Sanskrit में आपणम, तो रामा आपणम और क्रिया लग जाएगी गच्छति।
हम्म।
यदि मैं इसके शब्दों को उलटफेर कर दूं, आपणम रामः गच्छति, इसका परिवर्तन, इसके अर्थ का परिवर्तन नहीं हुआ। मैं क्रिया को पहले रख दूं, गच्छति आपणम रामा, तब भी कोई परिवर्तन नहीं हुआ। यानी तीनों शब्दों को आप कहीं भी रखिए, आपके वाक्य का अर्थ परिवर्तित नहीं होगा।
हम्म।
इसीलिए Sanskrit की शुद्धता के कारण ही हम देखते हैं कि नासा जैसी जो अंतरिक्ष अनुसंधान कंपनी है, एजेंसी है, वो भी यदि किसी को परिनिष्ठित भाषा, शुद्धतम भाषा मानती है, परिनिष्ठित यानी कि जिस पर निष्ठा जताई जा सके, हाँ, विश्वसनीय है, हाँ, उस भाषा को Sanskrit के रूप में स्वीकार किया जाता है।
परिनिष्ठित मतलब क्रेडिबल, विश्वसनीय।
ये बात है। तो Sanskrit में शोध होने चाहिए और युवाओं को आगे आना चाहिए।
आप बता रहे थे इंटरनेशनल यूनिवर्सिटीज
इंटरनेशनल यूनिवर्सिटीज़ की बात करें, विश्वविद्यालयों की बात करें, तो हमारा भारत जो है, हमारे भारत में अभी काम बाकी है, लेकिन भारत से बहुत वर्ष पहले ये काम जर्मनी के विश्वविद्यालय कर चुके हैं। अकेले जर्मनी में Sanskrit की चौदह यूनिवर्सिटीज़ हैं। आप आश्चर्य मानेंगे, विश्वविद्यालय, महाविद्यालय नहीं, स्कूल्स नहीं, विश्वविद्यालय हैं पूरे के पूरे चौदह। जर्मनी का इसको क्रेडिट जाता है, जहाँ पर पूरी दुनिया भर से लोग Sanskrit सीखने के लिए आते हैं। Sanskrit के रिसर्चेस होते हैं, स्कॉलर्स हैं वहाँ पर Sanskrit के।
और इंडिया में कितने यूनिवर्सिटी?
इंडिया में यदि मैं बात करूँ Sanskrit को लेकर यूनिवर्सिटीज़ की, तो तीन मानद विश्वविद्यालय भारत में है Sanskrit के, जिसमें से राष्ट्रीय Sanskrit संस्थान है नई दिल्ली में, जिसके द्वारा मैंने खुद Sanskrit संभाषणम का जो है पाठ्यक्रम किया हुआ है।
इसका थोड़ा मीनिंग बताएंगे संभाषणम का?
यानी संभाषणम यानी मैं Sanskrit में आपसे टॉकिंग कर सकता हूँ, स्पोकन, जैसे इंग्लिश में स्पोकन होता है। तो इसका मैंने पूरा कोर्स किया हुआ है और बहुत अच्छे स्तर पर किया है, प्रथम श्रेणी से किया है। और इसके पश्चात पहली ये है राष्ट्रीय Sanskrit संस्थान deemed university new Delhi.
हम्म।
Second number पे है श्री लाल बहादुर शास्त्री Sanskrit विद्यापीठ, राष्ट्रीय Sanskrit विद्यापीठ, जो कि आपके दिल्ली में ही है। तीसरी है Sanskrit राष्ट्रीय Sanskrit विद्यापीठ तिरुपति। इस प्रकार से तीन विश्वविद्यालय जो हैं वो अपने भारत देश में चलते हैं।
हम्म। इंडिया में कुछ ऐसी जगह भी है जहाँ आज भी Sanskrit में बात की जाती है।
भारत में मध्य प्रदेश में ही एक गांव है जहाँ पर टोटली Sanskrit बोली जाती है, और उसके अतिरिक्त भी कुछ ऐसी जगह हैं जहाँ पर Sanskrit बोली जाती है।
महाराष्ट्र में भी कुछ जगह है शायद।
हाँ, कुछ जगह पर बिल्कुल Sanskrit का ही प्रयोग होता है।
हम्म। और अ, Sanskrit सारी भाषाओं का बेस भी है, ये भी आप बता रहे थे।
Sanskrit सारी भाषाओं का बेस है, सारी भाषाओं की मूल है, जननी है, सारी भाषाएं जो हैं Sanskrit से ही जन्मी है। यदि हम इसमें यदि ये संशय उत्पन्न करें, ये कन्फ्यूज़न करें कि क्या इंग्लिश जैसी भाषा भी Sanskrit से डेवलप हुई है, बनी है, तो मैं इसके पीछे यही आंसर देना चाहूँगा कि कई शब्द जब इंग्लिश में गौर किए जाएं तो हमें पता चलता है कि उनका साम्य Sanskrit के साथ देखने को मिलता है।
हम्म।
कुछ उदाहरण के लिए कुछ एग्जाम्पल दे देता हूँ। जैसे आप साठ को इंग्लिश में बोलते हैं सिक्सटी, और Sanskrit में जब आप आते हैं तो उसको बोलते हैं षष्ठी।
षष्ठी।
क्योंकि इसके पीछे भाषा विज्ञान काम करता है। भाषाओं के परिवार होते हैं, वर्गमूलक, ध्वनिमूलक रूप से इनको बांटा गया है भाषाओं को। इसके पीछे पूरा साइंस होता है। जैसे कि भारोपीय भाषा परिवार है, उसमें भारतीय और यूरोपीय भाषाएँ आती हैं, ठीक है। अर्मनिक है और बाल्टी है, तोखारी है और अरेबियन भाषाएँ हैं। तो कहीं ना कहीं देखने को मिलता है कि हर भाषा जो है कहीं ना कहीं इफेक्टेड है Sanskrit भाषा से।
हम्म।
तो जब हम इंग्लिश को देखते हैं तो इंग्लिश में पता चलता है कि भाषाओं में बदलाव कैसे आया है। भाषाओं में बदलाव आया है आ, उनके एक्सेंट के कारण। यदि हम इंग्लिश पे गौर करें और Sanskrit पे गौर करें तो Sanskrit में शब्द है पितृ, और वही एक्सेंट के कारण बदलाव आने के कारण वो इंग्लिश में जाके पा का फा हो जाता है, ता का दा हो जाता है और रा का रा रहता है, तो पितृ का फादर।
हम्म।
ऐसे ही मातृ का मदर, ऐसे ही भ्रातृ का ब्रदर। इस प्रकार के शब्द हमें इंग्लिश के अंदर भी देखने को मिलते हैं। इससे पता चलता है कि हाँ, कहीं शुरुआत इंग्लिश की Sanskrit से हुई होगी। ऐसे ही एक शब्द और भी है हम यूज़ करते हैं अक्सर अपनी डेली डेली लाइफ में, मोर बोलते हैं, मोर, वंस मोर, मोर यानी ज़्यादा।
हम्म।
और अभी Sanskrit में जाएं तो इसके लिए प्रयोग होता है शब्द मुहुर, मुहुर।
मोहर।
तो आप मुहुर और मोर के बीच इक्वालिटी को देख सकते हैं। कई ऐसे नाम हैं जो इंग्लिश में हमें मिलते हैं, जैसे ऑगस्ट और Sanskrit में अगस्त्य ऋषि। इस प्रकार के कई ऐसे संकेत हैं जो हमें बताते हैं। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जिनसे पता चलता है कि हमारी इंग्लिश जो है वो Sanskrit से डेवलप हुई है।
हम्म। तो शिवम जी, आपसे काफ़ी सारी चीज़ें जानने को मिली Sanskrit के बारे में, और मेरे ख्याल से बहुत कम लोगों को इतनी नॉलेज है, क्योंकि हम समय के साथ साथ अपनी जो कल्चर है, अपनी जो भाषा है, उनसे कहीं ना कहीं दूर जाते जा रहे हैं कहीं ना कहीं।
जी। जी जी।
तो आप जैसे लोग और आपका जो कंटेंट क्रिएशन वाली चीज़ है वो काफ़ी मदद कर रही है, और एक व्यक्ति की जर्नी में दोस्त भी काफ़ी मददगार होते हैं।
बिल्कुल।
तो ऐसे कुछ आपके दोस्त हैं जिन्होंने हमें कुछ वीडियो मैसेज भेजा है, उनमें से एक मैं आपको ये दिखाना चाहूँगा।
नमस्कार दोस्तों, मैं शिवानी गोस्वामी आज अपने सबसे प्रिय मित्र Shivam Singh Sisodiya के बारे में कुछ कहना चाहती हूँ।
शिवानी।
मैं शिवम को काफ़ी सालों से जानती हूँ। वह एक बहुत अच्छा बेटा है, बहुत अच्छा भाई है, बहुत अच्छा शिक्षक है, इसके अलावा वो बहुत अच्छा मित्र है। वैसे तो मैं शिवम के बारे में जितना बोलूँ, उसकी जितनी तारीफ़ करूँ उतनी कम ही है। वो बहुत सारी चीज़ों में मुझे बहुत प्रोत्साहित करता है। अगर मुझे कोई भी आध्यात्म से जुड़ी हुई कोई भी मेरा प्रश्न होता है तो वो मैं सबसे पहले जाके शिवम से पूछती हूँ और मुझे पता होता है कि उसका जो आंसर है वो मुझे संतुष्ट कर देगा। पूरी तरीके से वो जिस गहराई से मुझे आध्यात्म की जानकारी देता है, जब भी मेरा कोई प्रश्न होता होता है ऐसा तो वो मैं शिवम से ही पूछती हूँ, तो उस वे में वो मेरी बहुत हेल्प कर। वैसे तो वो बहुत अच्छा लेखक है है ही सब जानते हैं। इसके अलावा वह अपने निजी जीवन में जो है अगर जो मैंने उसका रूप जो एक देखा है, वो अंदर से एक छोटा सा बच्चा है।
<laughs>
एकदम छोटे से बच्चों की तरह मुझे उसका वो रूप जो है वो बहुत पसंद है। कभी कभी वो एकदम छोटे से बच्चों की तरह मचलता भी है, ज़िद भी करता है, रोता भी है। वो शिवम जो है वो सबको बहुत प्रोत्साहित करता है, सभी को। मुझे तो बहुत प्रोत्साहन देता है वह। एक एक बार क्या हुआ, जब हम स्कूल के टीचर के लिए इंटरव्यू देने जा रहे थे तो हम दोनों साथ गए। तो हम लोग फॉर्म फिल कर रहे थे, तभी मैंने देखा हमारे आसपास जो है वो बहुत सारे टीचर्स ऐसे बैठे हुए थे जो इंटरव्यू देने के लिए आए थे, वो भी अपना फॉर्म फिल कर रहे थे। तो उस समय शिवम और मैं भी फॉर्म फिल कर रहे थे, लेकिन मैं जो है वो आसपास देख रही थी सबको कि जितने भी लोग थे वह देखने में भी टीचर जैसे लग रहे थे और उनको काफ़ी एक्सपीरियंस्ड लग रहे थे मतलब वो उनको देखकर मेरा तो कॉन्फिडेंस एकदम लो हो गया। तो मेरा तो मन हुआ कि मैं तो फॉर्म नहीं भरती हूँ, शिवम तुम भर दो। मैंने उससे यही बोला कि मैं तो नहीं भर रही हूँ, तुम भर दो। तो उसके बाद उसने मुझसे कहा नहीं ऐसा नहीं है, कोई बात नहीं है, अगर उन लोगों को एक्सपीरियंस है, हमें एक्सपीरियंस नहीं है, हम स्टार्ट करेंगे तभी तो हमें एक्सपीरियंस मिलेगा। तो उसके जो प्रोत्साहन से मैंने जो भी है वो इंटरव्यू देती हूँ मैं, तो वो मुझे बहुत प्रोत्साहित करती है उसकी बातें। ये सबसे अच्छी चीज़ है, वो हमेशा हर मोड़ पे मुझे प्रोत्साहित करता है, समझाता है। जब भी मैं किसी भी विषय को लेकर बहुत ही हताश हो जाती हूँ, निराश हो जाती हूँ, तो सबसे पहले शिवम से बात करती हूँ। तो जब वो मुझे समझाता है तो उन उसके शब्दों में जो ऊर्जा है वो मेरी काफ़ी हेल्प करती है। मैं बस इतना ही कहना चाहूँगी, वह मेरा सबसे प्रिय मित्र था और है और हमेशा रहेगा। राधा रानी उस पर खूब सारी कृपा करें, वह खूब आगे बढ़े और हमेशा खुश रहे।
कैसा लगा?
कहाँ कहाँ से हीरे ढूंढ के लाए हुए <laughs> मतलब अब क्या बोलूँ मैं? <laughs> रोता भी है, अंदर से बच्चा भी है। <laughs> बहुत अच्छी लड़की है शिवानी। और क्या बोलूँ मैं, शिवानी मतलब बहुत काइंड हार्टेड है, सॉफ्ट हार्टेड है, सबसे बड़ी चीज़ है। और ना केवल मैं प्रोत्साहित करता हूँ बल्कि मुझे भी कई बार वो प्रोत्साहित करती है। ऐसा नहीं है कि मैं ही सबको प्रोत्साहित करता रहता हूँ, मैं कभी जीवन में हारता नहीं हूँ, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मुझे भी कई बार अपने दोस्तों की आवश्यकता पड़ती है, मुझे भी कई बार डिमोटिवेशन होता है, तो हर इंसान के साथ हो सकता है। कोई व्यक्ति कितना भी ज्ञानी हो, कितना भी समझदार हो, लेकिन दोस्तों की ज़रूरत हमेशा पड़ती है।
करेक्ट।
जी।
और अच्छे दोस्त होना बहुत नसीब वाली बात है।
अच्छे दोस्त सबसे बड़ी दौलत होते हैं जो आपने कमाई है।
बिल्कुल। तो Sanskrit में आपको रुचि थी, हिंदी में आपको रुचि थी, तो आपने ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन भी Sanskrit और हिंदी में ही की होगी?
एक्चुअली में हुआ क्या, हुआ यूँ कि देखिए मैं एक चीज़ कहना चाहूँगा, मुझे कुछ स्टूडेंट्स भी सुन रहे होंगे, तो सबसे बड़ी चीज़ होती है कि आपको आपके कैरियर में सही गाइडेंस मिलना।
हम्म।
विषय कोई भी बुरा नहीं है, Career Option कोई भी बुरा नहीं है, सबकी अपनी अहमियत है, लेकिन हम किसके लिए बने हैं और हमारे लिए क्या बना है, मैटर ये करता है। हमारा हमारा रुझान किस ओर है, हम किसमें ज़्यादा बेटर कर सकते हैं, ये मैटर करता है।
हम्म।
तो चूँकि मैंने अपनी स्कूलिंग की, देन जब मैं हाई स्कूल में था टेंथ बोर्ड में, और उसके बाद बात आती है कि सब्जेक्ट आपको चूज़ करना होता है। तो उस दौरान हालांकि मेरी रुचि पहले से Sanskrit में थी, जैसे मैंने आपको बताया कि बचपन से ही कहीं ना कहीं Sanskrit के बीज पड़ चुके थे और मैं चाहता था कि मैं Sanskrit को as a career option choose करूँ। लेकिन हुआ यूँ कि जब आप हाई स्कूल क्रॉस करते हैं तो आपके पास विकल्प के रूप में बताने के लिए जब आपके मित्र या कोई भी बताता है, संबंधी है, रिश्तेदार हैं, आपकी फैमिली है, आपके गार्जियंस हैं, तो वो अक्सर ये कहते हैं कि या तो आप बायो ले लो या पीसीएम ले लो या फिर आप जो है कॉमर्स ले लो। इन तीन के इर्द गिर्द ही एक स्टूडेंट की पूरी दुनिया घूमती है कि यहीं यहीं तक लेना है, यही ऑप्शन है आपके पास।
बिल्कुल।
अक्सर होता है कि हम आर्ट्स को एक हेय दृष्टि से देखते हैं, दोयम दर्जे से देखते हैं, मतलब ये आर्ट्स है, आर्ट्स क्या लेना, मतलब आर्ट्स तो बहुत हीन सब्जेक्ट हो गया, हीन भावना हमारे अंदर डेवलप हुई है।
दोयम दर्जे की तरह। और ये समाज और जो हमारे स्कूल और कॉलेज के दोस्त मिले उनकी वजह से हुआ।
लेकिन बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। और चूंकि कोई भी सब्जेक्ट बुरा नहीं, हर सब्जेक्ट में अपने स्तर का ज्ञान है, तो हुआ मेरे साथ यही गाइडेंस का अभाव या जो भी गाइडेंस मिली, मैं किसी को इसका दोषी नहीं ठहराना चाहूँगा, सबने अपने हिस्से से समझकर बोला होगा, तो मैंने कॉमर्स का चुनाव कर लिया। और चूंकि कॉमर्स बुरा सब्जेक्ट नहीं है, हर सब्जेक्ट अच्छा है, मैं बार बार यही दोहराना चाहूँगा, लेकिन चूंकि मैं कॉमर्स के लिए नहीं था, मेरे लिए कॉमर्स नहीं था, तो कॉमर्स लेने के कारण इलेवेंथ ट्वेल्थ मैंने किया, अच्छा किया, फर्स्ट डिवीज़न से पास आउट किया मैंने। देन ग्यारहवीं बारहवीं करने के बाद आपके पास फिर आपने यदि कॉमर्स से पढ़ाई की तो आप बीकॉम करोगे ऑब्वियसली। मैंने बीकॉम की शुरुआत कर दी, तीन साल बीकॉम में लगाए मैंने, और ये कड़वा सच है, मैं एक्सेप्ट करूँगा, यहाँ पे सबके सामने रखूँगा कि बीकॉम में लास्ट ईयर में, लास्ट सेमेस्टर में, उस समय सेमेस्टर सिस्टम था ग्रेजुएशन में, तो मेरी बैक लगी, एक पेपर में, एक सब्जेक्ट में मेरी बैक लगी।
जी जी जी।
तो बैक लगने का आ, मेरा इकोनॉमिक्स सबसे बुरा था।
सब्जेक्ट का नाम बताना चाहेंगे आप? मैंने सीए पढ़ा, फिर बाद में मैं ट्वेल्थ क्लास को इकोनॉमिक्स पढ़ाता था।
<laughs> अच्छा अच्छा अच्छा, तो मेरा इकोनॉमिक्स सबसे बुरा था। तो चूंकि इकोनॉमिक्स में मेरी बैक लग गई, अब हुआ ये दरअसल कि आप जब लास्ट ईयर में आपकी बैक लगती है लास्ट सेमेस्टर में, तो उसकी भरपाई करने के लिए आपको अगला नेक्स्ट ईयर चाहिए।
हम्म।
अगर आपकी सेकेंड ईयर में बैक लगेगी देन आप उसका एग्जाम थर्ड ईयर में दे सकते हैं, आपका समय जो है ज़ाया नहीं होगा। लेकिन आपकी अगर बैक लगती है तीसरे साल में तो आपका विदहेल्ड वहीं हो जाता है, आपकी ग्रेजुएशन वहीं रुक जाती है और वो अगले साल के लिए आपकी जो है बढ़ गई, कंटिन्यू हो गई।
करेक्ट।
तो यही मुझे मेरे साथ हुआ। मैंने तीन साल का ग्रेजुएशन किया, देन मैंने जो बैक का एग्ज़ाम है वो अगले साल दिया और मेरे चार साल जो है यहीं पर हो गए खर्च।
हम्म हम्म।
देन रिज़ल्ट आना, विदेल्ड लगना, रिज़ल्ट को सुधरवाना, क्योंकि पिछले रिज़ल्ट में आपके विदेल्ड लग जाती है, उसको आपको करेक्टिफाई करवाना है। वो करेक्टिफाई करवाने के कारण मेरा एक साल और भी जो है गैप में चला गया
तो तीन साल की बजाय चार साल की डिग्री पड़ गई बीकॉम की।
और कुल मिला के पाँच साल मेरे चले गए ग्रेजुएशन में।
पाँच कैसे हो गए? अच्छा एक साल उसको डिग्री पाने में वो चला गया।
एक साल हाँ डिग्री और उसके रिज़ल्ट वगैरह को सही करवाने में एक साल।
और वो भी मन वांछित डिग्री नहीं थी, वो भी चाहा नहीं था कभी।
हाँ वो भी मनवांछित डिग्री नहीं थी। तो पाँच साल ये और हायर सेकेंडरी और इंटर ये मिला के पाँच और दो सात वर्ष जो है लाइफ के यहाँ पर चले गए। देन uh, मैं ये बोलना चाहूँगा कि सात साल बर्बाद हुए। इस दौरान यदि मैं Sanskrit की शिक्षा पा लेता तो काफ़ी हद तक जो बेस है, जो फंडामेंटल चीज़ें हैं Sanskrit की, वो बहुत हद तक बहुत उच्च स्तर पर मैं समझ चुका होता।
हम्म हम्म।
हालाँकि चूँकि मेरा Sanskrit में इंटरेस्ट था, रुचि थी, तो मैंने कवर कर लिया उन चीज़ों को। मैंने ग्रेजुएशन के दौरान ही अपने कॉलेज में एक जगह पर लिखा देखा Sanskrit विभाग।
हम्म।
तब मुझे ये ज्ञात हुआ, मुझे ये पता चला कि हाँ Sanskrit में करियर अपॉर्चुनिटीज़ होती है, पढ़ाई आप कर सकते हो। उससे पहले तक मुझे बिल्कुल नहीं पता था। आज मैं अपने बच्चों को पढ़ाता हूँ, अपने स्टूडेंट्स को, तो इलेवन ट्वेल्थ में बच्चे Sanskrit को चूज़ करते हैं एज अ सब्जेक्ट। लेकिन मैं ये बिल्कुल विश्वास के साथ आपके सामने और ये आपको विश्वास में लेके कहना चाहता हूँ कि उस समय तक मुझे ग्रेजुएशन के टाइम तक नहीं पता था कि Sanskrit चुना भी जाता है।
हम्म।
ये गाइडेंस का बहुत बड़ा अभाव था। तो बच्चों को गाइडेंस निश्चित तौर पर सही मिलनी चाहिए। फिर मैंने जब Sanskrit विभाग लिखा देखा अपने कॉलेज में ही, तो मैंने सोचा कि अब मुझे Sanskrit को ही चुनना है।
फिर आपने एमए Sanskrit की, उसमें क्या क्या सब्जेक्ट होते हैं बताएँगे?
फिर मैंने एमए Sanskrit Literature से किया और वहाँ मेरे सब्जेक्ट थे पहले सेमेस्टर में, मुझे याद है, मतलब जब आप कोई चीज़ मन की करते हो ना, रुचि की करते हो, तो वो रुचि आपके अंदर बसी होती है।
हम्म हम्म।
आपको वो first year first semester semester में लिए हुए सब्जेक्ट और उसके पेपर्स भी याद रहते हैं।
हम्म हम्म हम्म,
और चूँकि कॉमर्स के साथ मेरे साथ ये नहीं था, तो आज आप कॉमर्स का कोई सवाल पूछ लेंगे मैं नहीं बता पाऊँगा। मैंने पाँच सात साल कॉमर्स को दिए, लेकिन मैं उसका उत्तर नहीं दे सकता। Sanskrit में मेरे पास फर्स्ट सेमेस्टर में जो पेपर्स थे वो थे वेद। मैंने पुराण तो घर पे पढ़ ही रखे थे, लेकिन वेद को पढ़ने की अपॉर्चुनिटी मुझे मेरी शिक्षा ने दे दी, तो मैंने वेदों का अध्ययन किया। दूसरा पेपर दर्शन का था हमारा, दर्शन यानी फिलोसफीज़। हमारे भारत में नौ दर्शन है, षड आस्तिक दर्शन, तीन नास्तिक दर्शन, और सारे दर्शनों को भारतीय संस्कृति स्वीकार करती है। हर हर दर्शन की अपनी श्रेष्ठता है, अपनी मान्यता है, कोई भी किसी से हीन नहीं है।
बिल्कुल।
नास्तिक कहने का तात्पर्य यहाँ पे ये नहीं है कि कोई किसी के निंदक है, बल्कि ये जो वेद को स्वीकार नहीं करते साक्ष्य के रूप में, वो नास्तिक है। नास्तिक का कोई बुरा अर्थ नहीं है। इस प्रकार से हमारे नौ दर्शन हैं Sanskrit साहित्य में। तो दर्शनों को मैंने पढ़ा।
फिलोसफीज जिसको इंग्लिश में बोल सकते हैं, वेदों को पढ़ा, दर्शनों को पढ़ा, उपनिषदों को पढ़ा, साथ ही साथ काव्य था और पुराणों को भी मैंने अपने Sanskrit Literature में एमए के दौरान पढ़ा, कालिदास का साहित्य पढ़ा, अनेक कवियों का साहित्य मैंने उस दौरान पढ़ा। कालिदास तो हम आ, कोई भी अपरिचित नहीं है इस बात से कि कालिदास दुनिया के श्रेष्ठतम कवि हैं। जिस प्रकार से तानसेन को आ, दुनिया का सर्वश्रेष्ठ संगीतकार माना जाता है आज तक, कालिदास के विषय में यही कहा जाता है कि विना वेदम विना गीता विना रामायणी कथा विना कविम कालिदासम भारतम भारतम नहीं।
हम्म।
इसका अर्थ यह है कि बिना वेदों के, बिना भगवत गीता के और बिना रामायण की कथा के और बिना कवि कालिदास के भारत भारत नहीं है।
हम्म।
भारत की जो मूल आत्मा बसती है वो महाकवि कालिदास में बसती है।
करेक्ट।
चाहे उनका प्रेम लिखना हो, अभिज्ञान शाकुंतलम जैसा ग्रंथ जो कि आज तक पाश्चात्य जगत में, वेस्टर्न कंट्रीज में जिसके प्लेज होते हैं, चाहे उनका विक्रमोर्वशीयम लिखना हो, आप इनकी कथाओं पर मुझसे चर्चा कर सकते हैं, इतनी इंटरेस्टिंग कथाएं आपको मिलेंगी, आप ये सोचेंगे कि आज से 2000 साल पहले ये लिखा जाता था।
हम्म।
जो आज की बॉलीवुड मूवीज़ में भी नहीं फिल्माया जा रहा, वो आज से 2000 साल पहले लिखा जाता था। तो आप सोच सकते हैं कि उस समय कवि का चिंतन कितना ऊपर रहा होगा, कितना श्रेष्ठ रहा होगा, ये हमें Sanskrit से देखने को मिलता है।
कितनी बड़ी बात है ये।
तो ये सारा मैंने Sanskrit साहित्य में उस समय पढ़ा।
तो अब ये जैसे कॉलेज की जर्नी आप बता रहे थे, तो एक आपके जो गुरुजन में से एक है, उन्होंने एक वीडियो मैसेज भेजा है, वो देख सकते हैं आप।
नमस्कार, मैं मंदाकिनी शर्मा।
मंदाकिनी दीदी,
Shivam Singh Sisodiya मध्य प्रदेश साहित्य जगत का उदीयमान युवा हस्ताक्षर। मैं शिवम को उस कालखंड से जानती हूँ जब वह बाल साहित्यकार के रूप में अपनी कविताओं का पाठ साहित्य सभा भवन में किया करता था। मैंने शिवम को, या यूं कहूँ कि उसकी बालबोधिनी लेखनी को युवा चिंतक के रूप में विकसित होते हुए देखा है। मेरे छोटे भाई के रूप में कहूँ या साहित्यकार के रूप में कहूँ या फिर एक समग्र मनुष्य के रूप में कहूँ तो शिवम अपने नाम को पूरी तरह जी रहा है, सार्थक कर रहा। शिवम जैसे युवा रचनाकारों के साथ मेरी प्रौढ़ लेखनी कार्य करके पूरी तरीके से संतुष्ट और प्रसन्न है। शिवम को बहुत सारी बधाई।
मंदाकिनी दीदी को मैं आ, ये ये बोलूँ कि मैं जानता हूँ या मुझे जो भी कुछ साहित्य के क्षेत्र में प्राप्त हुआ है, जो भी मैंने सीखा है, मतलब जो बीज रोपना होता है वो काम जिसने किया है वो मंदाकिनी दीदी है। इनका स्थान आ, तुमने सॉरी आपने आ, गुरु बोला मंदाकिनी दीदी को, तो मैं समझता हूँ कि गुरु तो केवल एक रिश्ते तक सीमित सीमित रह गया कि गुरु है वो, लेकिन मंदाकिनी दीदी इससे बढ़कर कहीं ज़्यादा माँ भी है मेरे लिए, मैं उनको दीदी बोलता हूँ, मेरी बड़ी बहन भी हैं, मेरी मार्गदर्शक भी हैं और गुरु तो हैं ही। तो साहित्य की शुरुआत यहीं से हुई। मैं इस बात का भी पूरा जिक्र कर ही देता हूँ, चूँकि मंदाकिनी दीदी का वीडियो देखा और सामने मन में आ गई बात, तो मैं आप दर्शकों दर्शकों तक भी पहुँचा देता हूँ कि 2009 की बात है। कविताओं का लिखने का दौर उसी समय प्रारंभ हुआ मेरा, जब मैंने कविताएँ लिखनी शुरू की। 2009 की बात है, मैं अपने क्लास में, स्कूल में तो अच्छा एक छात्र हुआ करता था, अपने मुँह से तारीफ़ कर रहा हूँ, माफ़ करना। <laughs> तो विश्वसनीय था स्कूल का। तो स्कूल की तरफ से मुझे भेजा गया, एक प्रतिभा खोज प्रतियोगिता थी जो कि मध्य भारतीय हिंदी साहित्य सभा द्वारा आयोजित की गई। ग्वालियर में साहित्य के क्षेत्र में काम करने वाली सबसे पुरानी संस्था है मध्य भारतीय हिंदी साहित्य सभा। पूरे मध्य प्रदेश की सबसे पुरानी संस्थाओं में काउंट की जाती है, जहाँ हर बड़ा साहित्यकार, चाहे वो दिनकर जी हो, निराला जी हो, सुमित्रा नंदन पंत हो, महादेवी वर्मा हो, सुभद्रा कुमारी चौहान हो, अटल बिहारी वाजपेयी जी हो, ये सभी उस जगह पर किसी न किसी समय आ चुके हैं।
दौलतगंज।
दौलतगंज में स्थित है ये। तो ये बहुत बड़ा साहित्यिक तीर्थ है एक तरह से। वहाँ की वाइब्स आपको वहाँ पर जाने के बाद महसूस होती हैं। उस जगह पर मुझे जाने का अवसर प्राप्त हुआ मेरे स्कूल की ओर से। मैं उस जगह पर गया और वहाँ उस संस्था के द्वारा एक किसी अन्य स्थान पर कार्यक्रम का आयोजन किया गया, वहाँ पर भी मैं गया और उस अन्य स्थान पर भी गया जहाँ पर तीन हज़ार लगभग लगभग बच्चे प्रतिभागिता कर रहे थे, ग्वालियर और चंबल संभाग के। उस कार्यक्रम में मुझे द्वितीय स्थान प्राप्त हुआ कविता लेखन में। और उस द्वितीय स्थान के बाद, चूँकि उस समय मुझे याद है कि भारत ने टी ट्वेंटी विश्व कप जीता था शायद 2007 में, तो उस समय खुशी का माहौल था, 2009 चल रही थी, तो मैंने उस चीज़ का ही वर्णन करते हुए वो कविता को लिखा था मैंने।
जी, 2007 में।
तो उसमें ये चीज़ शामिल की थी और भी भारत की कुछ उपलब्धियाँ उस समय जो भारत ने हासिल की थी वो सबका उल्लेख किया था। वो मेरी पहली कविता थी, सबसे आगे हिंदुस्तानी, उसका ऐसा करके टाइटल था। तो वो कविता लिखने के बाद मुझे द्वितीय पुरस्कार प्राप्त हुआ और पुरस्कार प्राप्त होने से क्या होता है, बच्चों के अंदर एक उत्साह बढ़ जाता है।
हम्म।
बाल मन था उस समय, अभी ऐसे मैच्योर है वो अलग बात थी, उस समय अलग बात थी। तो पुरस्कार मिलने से मेरा रुझान बढ़ा कविताओं की ओर और मैंने कविता लिखना शुरू किया। मैंने कहा हाँ, कुछ तो इससे जो है आ, मतलब कुछ हासिल होता है, भले पुरस्कार के रूप में हो। मेरा रुझान गया और मैंने कविताएं लिखना लगातार प्रारंभ कर दिया। उसके बाद कई कार्यक्रमों में जाने लगा और काम करने लगी, मेरी कविताएं मेरी कविताएं लोगों को पसंद आने लगी और उसके बाद भी मैंने कुछ और पुरस्कार भी जीते। साहित्य सभा की ओर से भी एक रामायण को प्रश्नोत्तरी लेके एक कार्यक्रम आयोजन किया गया था, जिसमें एग्ज़ाम हुआ था बहुत बड़े स्तर पर।
जिसमें बहुत हज़ारों की संख्या में बच्चे थे। एग्ज़ाम सेंटर्स जैसे बनते हैं ना एग्ज़ाम्स के दौरान, तो वैसे ही एग्ज़ाम सेंटर्स बने थे और उसमें रामायण पर प्रश्नोत्तरी रखी गई थी, जिसमें से साहित्य सभा ने आयोजन किया था उसका तुलसी जयंती के दिन। और उसमें मैं आश्चर्यचकित था, इतने बच्चों के बीच मैंने द्वितीय स्थान प्राप्त किया था, सेकंड पोजीशन पर मैं आया था। तब भी मुझे रामचरितमानस जो है साहित्य सभा की ओर से पुरस्कृत पुरस्कार रूप में प्रदान की गई थी। तो ये कुछ ऐसे पल रहे जिन्होंने मेरे अंदर साहित्य के बीज को पूरी तरीके से रोपने में बड़ी भूमिका निभाई। और इस सब के पीछे जो थी, जिस जिन्होंने इन सब क्षणों को देखा, इन शुरुआती क्षणों की जो साक्षी रही और मुझे प्रोत्साहित किया आगे के लिए, जिनसे मैं बहुत कुछ सीखा हूँ, वो है हिंदी विभाग की, जिनका हम वीडियो भी देख रहे थे, हिंदी विभाग की माधव महाविद्यालय की प्रोफेसर डॉक्टर मंदाकिनी शर्मा जी। तो उनका रोल, उनका योगदान, उनकी अहमियत मैं अपने जीवन में नहीं भूल सकता कभी। अभी भी वो हमेशा मुझे प्रोत्साहित करती हैं, कई सीख देती हैं। कई बार ज़िंदगी में कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं, नेगेटिव चीज़ होती हैं, उनके पास जाके बड़ी पॉजिटिविटी प्राप्त होती है। खुद भी कन्हैया की बहुत बड़ी भक्त हैं और अपने घर में ही आ, या ये कहें, वो खुद कहती हैं कि मैं, मेरे घर में कन्हैया नहीं है, हम कन्हैया के घर में रहते हैं, ये समझ के चले।
वाह। प्रोफेशन में कैसे बदला इसको? मतलब Sanskrit की पढ़ाई कर ली, उसके बाद क्या करना आपने शुरू किया?
Sanskrit की पढ़ाई मैंने कर ली, एमए मैंने किया। एमए करने के बाद आ, मुझे पता चला कि यूजीसी नेट अगर मैं क्वालिफाइड कर लेता हूँ तो मुझे इसमें कैरियर बनाने का अच्छा चांस मिल सकता है असिस्टेंट प्रोफेसर के रूप में। तो मैंने यूजीसी नेट के लिए प्रयास किए, क्योंकि सफलता एक बार में हासिल नहीं हो जाती, कई बार हमें उसके लिए ज़्यादा प्रयास भी करने पड़ते हैं। और चूँकि मेरे साथ ऐसा हुआ था, किस्मत कह लें जो भी कह लें, कि मुझे वो साल मेरे जो है वो व्यर्थ चले गए थे, मैं Sanskrit को नहीं दे पाया था।
जी।
तो वो ना दे पाने के कारण जब मैंने यूजीसी नेट को की परीक्षा दी तो एक बार में मेरी क्लियर नहीं हुई, वरना मैं एमए के साथ भी उसको क्लियर कर लेता अगर मैं पहले से Sanskrit पढ़ता आता। तो एक बार में नहीं हुई, दूसरी बार दूसरी बार नहीं हुई, लेकिन तीसरी बार में वो नेट की परीक्षा क्वालिफाई हो गई। मतलब कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, आपको प्रयास से कभी पीछे नहीं हटना चाहिए। तो परीक्षा उत्तीर्ण हुई, नेट की परीक्षा दी मैंने, अच्छे अंकों से उत्तीर्ण हुई मैंने, और असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए मैंने क्वालिफाई कर लिया। देन अभी फ़िलहाल मैं प्राइवेट स्कूल में पढ़ा रहा हूँ, शिक्षक हूँ, Sanskrit शिक्षक हूँ, और आगे पीएचडी के लिए भी तैयारी है मेरी, और आगे योजना है पूरी कि मैं प्रोफेसर बनूँ।
ओके। और साथ ही साथ अभी आप टीचिंग कर रहे हैं।
टीचिंग कर रहा हूँ।
ओके। यूट्यूब की कब शुरुआत हुई और क्या सोच के शुरुआत की? ऐसी टाइम पास के लिए कर दिया या क्या मोटिवेशन था? और आप कई सारे यूट्यूब अकाउंट खोल चुके हैं और बंद भी कर चुके हैं, उसके बारे में भी थोड़ा बताइए।
जी, तो यूट्यूब का ये कहूँ कि पहले एक यूट्यूब चैनल बनाया था, संख्या भी अभी यहाँ सामने बता दूंगा कितने यूट्यूब चैनल की संख्या है। तो पहले एक यूट्यूब चैनल्स बनाया, यूट्यूब चैनल बनाया था जिसमें मैंने कुछ ऐसे ही लगातार वीडियोस डालता रहता था, कुछ भी करके, चाहे वो कभी सिंगिंग कर ली हो, चाहे कभी कुछ बोल दिया हो, चाहे कभी किसी की पोइट्री रिकॉर्ड कर ली हो, उसको भी उसका वीडियो डाल दिया। उसका कोई एक निश्चित विषय नहीं था, उसकी निश्चित रूपरेखा नहीं थी, अनिश्चित था, अव्यवस्थित था। तो इस कारण से वो मोनेटाइज नहीं हो पाया। उस पर कई सारे ऐसे कंटेंट थे जो मोनेटाइज हो ही नहीं सकते थे, पहले से किसी के कॉपीराइटेड थे, तो वो चैनल मोनेटाइज नहीं हुआ। समय तो उस पर भी काफ़ी दिया और वीडियोस उस पर भी काफ़ी ज़्यादा मात्रा में थे, सब्सक्राइबर उसके भी I think दो हज़ार से ऊपर हो गए थे। फिर मैंने एक नया चैनल क्रिएट किया जब लॉकडाउन चल रहे थे। होता ये था कि लॉकडाउन के दौरान मैं जिस स्कूल में अध्यापन कर रहा था, टीचिंग कर रहा था, तो वहाँ पर उस दौरान बच्चों को वीडियोस भेजे जाते थे, क्योंकि बच्चों का आना तो लॉकडाउन में अलाउड नहीं था स्कूल में, तो बच्चों को, बच्चों की पढ़ाई सही से हो सके इसलिए टीचर्स लोग वीडियोस बनाते थे और बच्चों को सेंड करते थे। तो हमारे स्कूल की तरफ से भी ये आदेश आया कि आप वीडियो बनाइए भेजिए। मैंने भी करना शुरू किया, बच्चों को वीडियोस भेजता था मैं, और वीडियोस भेजने के बाद मेरे पास वीडियो रह जाते थे। मैंने सोचा कि इनका क्या सदुपयोग किया जाए। मैंने लॉकडाउन में ही चैनल क्रिएट किया और मैंने उस पर वीडियो डाला
जो ऑलरेडी स्कूल के लिए बना चुके थे।
ऑलरेडी जो मैं स्कूल के लिए बना चुका था। एमपी बोर्ड का एक वीडियो था जिसका मैंने फर्स्ट चैप्टर डाला था, और मैंने लगभग 20 दिन के बाद, मुझे नहीं ऐसा अंदाज़ा था कि कुछ ऐसा अच्छा कुछ होने वाला है, मैंने कहा डाल देते हैं, ट्राई कर लेते हैं, प्रयास कर लेते हैं, और एक ही वीडियो डाला था।
एक ही वीडियो डाला था।
और उसको मैंने लगभग 20 दिन के बाद खोल के देखा तो उस पर बीस हज़ार व्यूज़ आ चुके थे, और उस पर कई कमेंट्स थे कि सर आप इसको कंटिन्यू कीजिए, सेकंड चैप्टर बनाइए, बहुत अच्छा समझ आया। देन मैंने सोचा कि हाँ डिमांड आ रही है, कोविड के समय की बात है, ड्यूरिंग कोविड।
कोविड के समय की बात है, कोविड के समय की बात।
तो चैनल का नाम था Sahitya Adhyayan.
नाम क्या था उस चैनल का?
आपको अभी भी वो आप सर्च करेंगे आपको मिल जाएगा, और आपको Sanskrit के लिए काफ़ी लाभदायक वीडियो वहाँ से प्राप्त हो सकते हैं। आगे भी हम लगे हुए हैं, कोशिश कर रहे हैं कि इनको, इसको कंटिन्यू करें लगातार और बच्चों तक, स्टूडेंट्स तक काफ़ी हम क्वालिटी मटेरियल पहुँचाते रहें।
आप हिंदी और Sanskrit दोनों के वीडियो डालते हैं।
हाँ, मैंने हिंदी और Sanskrit दोनों की वीडियोज़ डालता हूँ। देन हम कंटिन्यू करते हैं कि मैंने जो वीडियो डाला था, फर्स्ट चैप्टर था वो Sanskrit Sanskrit का। देन उस पर कमेंट्स आने के बाद मैं मोटिवेट हुआ, मैंने कहा हाँ काम पसंद किया जा रहा है, मतलब कुछ लाभ है, व्यर्थ नहीं गया। मैंने फिर सेकंड चैप्टर को बनाया और जब मैंने एक महीने बाद चेक किया तो जो बीस हज़ार व्यूज़ वाला वीडियो था वो पचास हज़ार पर पहुंच चुका था, और जो सेकंड चैप्टर बनाया था उसको भी दर्शकों ने देखा और वो बीस हज़ार पहुंच गया था। फिर मैंने उसकी कंटिन्यूटी को जारी रखा, बहुत कमेंट्स आ रहे थे और बहुत सराहा जा रहा था। देन मैंने एक एक करके चैप्टर करके पूरा सिलेबस अपने चैनल पर अपलोड कर दिया था।
किस क्लास का?
ये था हाई स्कूल टेंथ क्लास का। तो काफ़ी अच्छे व्यूज़ आए, लाखों तक व्यूज़ पहुँचे आगे आने वाले समय में। लेकिन चूँकि सिलेबस चेंज हो गया तो इसका थोड़ा सा मुझे नुकसान ये हुआ कि जो जिन वीडियोस पे अच्छे व्यूज़ आ रहे थे, जो जिसके लिए मैं स्थापित हो चुका था, स्थापित हो रहा था, जैसे कुछ बड़े-बड़े चैनल्स हैं जो स्थापित हो चुके हैं अपने सब्जेक्ट के लिए, तो मैं भी अपने सब्जेक्ट के लिए स्थापित हो चुका था एमपी बोर्ड के सिलेबस को लेके, लेकिन चूँकि वो सिलेबस चेंज हो गया, सीबीएसई पैटर्न लॉन्च हो गया एमपी बोर्ड के अंदर, तो फिर नए पैटर्न आने से फिर वो स्थापत्य टूट गया और जो सीबीएसई के पैटर्न में जो स्थापित थे उनको उसका बेनिफिट ऑब्वियसली मिला होगा, एमपी बोर्ड के स्टूडेंट्स ने देखा होगा।
और आपने भी फिर नया कंटेंट डालना शुरू किया होगा।
फिर मैंने भी नया कंटेंट डालना शुरू किया, लेकिन वो उठ नहीं पाया उतना। लेकिन अभी भी मैं लगा हूँ, प्रयास कर रहा हूँ और लगातार कर रहा हूँ। अभी फ़िलहाल उस चैनल पे अठारह हज़ार से ऊपर जो है दर्शक हैं और साथ ही साथ मेरा दूसरा जो चैनल है, हाँ मोनेटाइज चैनल है, और दूसरा जो चैनल है The Sanskritians, उस पर भारतीय संस्कृति से जुड़े हुए वीडियोज़ हैं और उस पर भी करीब करीब दो हज़ार से ऊपर सब्सक्राइबर्स हैं।
मोनिटाइज भी हो गया था वो।
टोटल बीस हज़ार जो है मेरी ऑडियंस है।
तो शिवम, हमने अभी कई सारी चीज़ें आपसे जानी और इसके बाद हम कविता ज़रूर सुनेंगे आपसे, क्योंकि आप बहुत श्रृंगार इसमें काफ़ी अच्छा लगते हैं, आपके दोस्तों से पता पड़ा और लोगों को पता नहीं है, बट हम दोनों अच्छे मित्र भी हैं, बहुत समय साथ में काम किया और आगे भी करेंगे। उसका मेंशन आपने किया नहीं है, वो बात अलग है। <laughs> तो एक बहुत प्यारी सी वीडियो जो हमारी कॉमन मित्र है उसने भेजी है, तो शिवम ये देखिए आपके लिए।
I am Palak Sikarwar and I am going to talk about my Sakha Sarkar. Sakha Sarkar जो कि 26 जनवरी 2023 को मुझे पहली बार मिलते हैं और इनकी कविता हे वीर अप्रतिम भारत की सब दिशा तेरा करती वंदन, वो मेरी फेवरेट हो जाती है, एक तरीके से बहुत ज़्यादा प्रभावित हो जाती हूँ। फिर उसके बाद हम लोग मिलते हैं, आ, कौन सा कॉलेज है इधर, भगवत सहाय कॉलेज, ओके। और धीरे धीरे हम लोग की दोस्ती हो जाती है। फिर उन्होंने उसके बाद कविताओं, कविताएँ लिखने में और उनको किस प्रकार से शुद्ध से शुद्धतम बनाना है और किस प्रकार अपनी लेखनी को सुधारना है, मेरी काफ़ी सारी हेल्प की है। और he is one of the best guy I have ever met. और बस इतना ही कहूँगी, वो जैसे भी है परफेक्ट है अपनी जगह पे। और उन्हीं की चार पंक्तियाँ उन्हीं के लिए। तुम सिसोदिया कुल वंशज हो, महाराणा हो वीर सुनो, आगे भूल गई। और दूसरी बात ये कि ये धैर्य को धारण करते हैं, सहनशीलता को धारण करते हैं और श्रृंगार रस इनका आभूषण है।
गजब बेइज्जती है।
इनसे कविताएं लिखवा लीजिए। श्री कृष्ण के भक्त हैं, उनके भक्ति में रमे रहते हैं। तो बस यही है कि एक अद्भुत व्यक्तित्व तो हैं ये इस युग में, जो कि विरले होते हैं। और ऐसे लोग स्वाभाविक सी बात है जिनके जीवन में होते हैं वो लोग लकी होते हैं, फिर वो मैं हूँ या आप हो या और कोई भी हो। आध्य आध्यात्मिकता के साथ साथ आपको ज्ञान भी मिलेगा। और सबसे ज़्यादा चीज़ ये व्यक्ति जो समर्पित हैं देशभक्ति के लिए, इनके लिए राष्ट्र से ऊपर कुछ भी नहीं है। तो हमारे समाज को ऐसे लोगों की ज़रूरत है।
बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.
जय हो।
पलक, ये वो इंसान है जिसने इस वीडियो के अंदर बहुत सारा झूठ बोला है। <laughs> जैसे कि सहनशील, तो मैं बिल्कुल अपोजिट हूँ। हाँ, आप सबको दिख सकता हूँ कि मैं सहनशील हूँ, लेकिन ये एक वो इंसान है जिसने मेरा गुस्सा भी देखा है, जिसने आ, मेरा प्रेम भी देखा है, जिसने मेरी खुशियाँ भी देखी हैं, जिसने मेरा दुख भी देखा है। यदि आ, इसी के शब्दों में बोलूँ तो the best person ever made, वास्तव में।
इसको Sanskrit में बोलूँ। <laughs> संभाषणम।
उत्कृष्ट उत्कृष्टतरा सखी इदानीम सा अस्ति। जो अब तक मुझे सबसे उत्कृष्ट मिला है मित्र, वो ये है।
क्या बात है। मेरे बारे में कोई कुछ नहीं बोलता, मेरे से कोई प्यार नहीं करता।
वैसे सभी मित्र अनोखे हैं, सभी मित्र स... <laughs> सभी मित्र अनोखे हैं, सबकी अपनी अहमियत है। शिवानी बहुत अच्छी दोस्त है, आ, लेकिन एक होता है ना कि आपका अभी अटैचमेंट किसी के प्रति होता है, बाकी किसी सब मित्र अपने आप में बहुत अच्छे हैं।
हम कविताओं पर जाएँगे, उसके पहले थ्री एम CLUB के साथ आपके जो मेरे बारे में मत बोलो, लोगों को लगेगा मैंने पैसे दिए आपको।
आप आपकी भी बहुत नहीं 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 नहीं।
आप थ्री एम CLUB के साथ जो आपकी मेमोरीज है उसके बारे में आप थोड़ा सा बताइए।
हाँ। अच्छा अच्छा अच्छा, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो थ्री एम CLUB के साथ मेमोरीज, अब इसमें बात आएगी हमारे Amar Saxena जी की। यहाँ पर मुद्दे की बात हो रही है जिसके लिए अभी मुझे मेरी टांग खींची जा रही थी। तो अमर से मेरी मुलाकात हुई, दैनिक भास्कर का कार्यक्रम था, डीबी मॉल, ग्वालियर के डीबी मॉल में, और 2019 की बात है आई थिंक। 2019 में हम लोग पहली बार मिले और उस कार्यक्रम में ओपन माइक था और जिसमें कविताओं का पाठ किया गया, सिंगिंग सिंगिंग सुनाई, सिंगिंग की गई। और अमर का शायद कौन सा स्थान था, तीसरा, और मेरा फिफ्थ था। और यहाँ से हमारी दोस्ती की शुरुआत हुई, हम पहली बार मिले और फिर ये दोस्ती रुकी नहीं, ये दोस्ती आगे बढ़ती गई।
ये दोस्ती रिश्तेदारी में बदल गई।
<laughs> और मुझे ऐसा लगता है कि मतलब आ, कुछ लोग ऐसे मिलते हैं लाइफ में कि वो एक बार मिलने के लिए नहीं होते। कई बार ऐसा होता है कि हम किसी पर्सन से एक बार मिलते हैं लाइफ में, लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनसे पहली मुलाकात होती है और फिर वो होती चली जाती है और फिर वो कोई एक नई इबारत को गढ़ देती है, मानो वो मुलाकात ही कुछ उद्देश्य को लेकर हुई है।
बिल्कुल।
तो हम और अमर मिले, देन बहुत प्यारी साथी जुड़ी हमारे साथ, कंचन। अभी वो अपने कार्यों में थोड़ा व्यस्त है, बहुत अच्छी सिंगर है। और हम तीनों ने मिलकर, चूँकि उसका उल्लेख बहुत आवश्यक था क्योंकि वो रीढ़ है, नींव है थ्री ए एम CLUB की, जितना महत्व हम सभी रखते हैं उतना महत्व कंचन भी रखती है निश्चित तौर पर।
हम तीनों ने ही मिलकर शुरुआत की थी।
तो थ्री एम CLUB का शुरुआत जो है, थ्री एम CLUB की शुरुआत हमने 2019 में कर दी थी। अमर ने उस समय थ्री एम थॉट के नाम से एक कार्यक्रम, एक कवि सम्मेलन को ऑर्गेनाइज़ किया था, उसमें पहली बार मैं आया था। शायद वो मेरी ज़िंदगी का दूसरा या तीसरा कवि सम्मेलन था मेरे पूरे होल लाइफ का, जो मुझे मेरे मित्र अमर के द्वारा दिया गया। और फिर ये सिलसिला चल पड़ा। फिर हमने राष्ट्रभक्ति को लेकर कई कार्यक्रम किए।
बिल्कुल।
थीम रोड पर हमने एक जय हिंद की सेना थीम से एक कार्यक्रम किया जो बहुत सफल रहा। फिर हमने फ्लैग पॉइंट जो जगह है, और फिर उसके बाद हमने लॉयंस पार्क में किया और ग्वालियर के कई बड़े क्षेत्रों में कई बड़े लोगों के साथ मिलकर अमर निरंतर मेहनत करता रहा। और अमर का स्ट्रगल है कि आज थ्री एम क्लब जो है बहुत ऊंचाइयों पर पहुंच चुका है और इवेंट मेकिंग कंपनीज़ में ग्वालियर की सबसे नामी कंपनी जो है इस समय वो थ्री एम क्लब है, जो लगातार कार्यक्रमों का आयोजन कर रही है और इसमें सभी मित्रों का सहयोग है। मैं तो बहुत कम ही आ पाता हूँ, ये निश्चित तौर पर है, मैं स्वीकार करता हूँ इस बात को, लेकिन सबसे ज़्यादा जो है, ज़्यादा कम मैं बोल रहा हूँ, ये मेरी गलती है, लेकिन मैं अपने पॉइंट ऑफ व्यू से बोलूँ तो अमर ने इसमें अपने आप को खपाया है, और खपाया है तो पाया है, और जो नहीं पाया वो आगे पाएगा।
क्या बात है। मैं शिवम के मतलब मैं भी सोचा था ऐसी वीडियो बना के मैं भी भेजूँ, फिर मेरे को लगा मैं खुद ही चलाऊँगा तो अच्छा नहीं लगेगा, तो मैं डायरेक्टली बोलता हूँ शिवम क्या है, बहुत बहुत इनोसेंट पर्सन है और जिस चीज़ के लिए उसको मेहनत करनी है लगन उसमें बहुत है। मतलब जैसे कि जय हिंद की सेना की हम बात करें तो वहीं से आइडिया आया था कि कुछ ऐसा हमें करना चाहिए। फिर फोर्टीन फेब को बोल रहे थे, लेकिन मैंने बोला फोर्टीन फेब को तो ये ठीक है, हमारे साथ वो पुलवामा का अटैक हुआ था।
हम्म।
तो जब हमने उसका जवाब दिया था जो कि ट्वेंटी नाइन्थ फेबररी है ना, तो हमने उस दिन को चुना और फिर थीम रोड पर हमने इवेंट किया सतीश सिकरवार जी की मदद से।
ट्वेंटी नाइन्थ।
तो उसकी परमिशन के लिए शिवम को बहुत चक्कर काटने पड़े, मतलब चक्कर पापड़ बेलने पड़े, सब कुछ करना पड़ा और अलग अलग दफ्तरों में जाना पड़ता था, कभी गोरखी, कभी पुलिस स्टेशन, कभी एसपी ऑफिस, कभी कहीं कभी कहीं। और शिवम को ड्राइव करना नहीं आता तो वो ऐसे ही कभी टेंपो से कहीं कैसे कहीं कैसे भटकते रहते थे। तो मैनेजमेंट का, ऑपरेशंस का काम मैं कर लेता था, लेकिन परमिशन का लास्ट डे पर हमें जाकर मिली परमिशन, लेकिन शिवम लेकर आया उस परमिशन को।
हम्म।
तो कुछ चीज़ों के लिए बहुत ज़्यादा डेडिकेटेड है जो राष्ट्र की भावना, और तो वो सबको मैं सल्यूट करता हूँ,
लेकिन और सबसे ख़ास बात कि मैं यहाँ पर उल्लेख करना चाहूँगा, उस व्यक्ति का नाम नहीं लूँगा, लेकिन आज वो नहीं है मेरे साथ, लेकिन कहीं अगर उसके पास ये वीडियो पहुँचे और वो देखे तो मैं ये कहना चाहूँगा कि उस समय जब हम लोग परमिशन के लिए इधर उधर घूम रहे थे, परेशान हो रहे थे, तो एक व्यक्ति जो था वो मेरे साथ हमेशा था, जहाँ भी मैं परमिशन लेने जाता था, चाहे वो घनी दोपहरी हो।
इसलिए इसको थकान महसूस नहीं होती थी।
और हाँ, ये भी कारण है, लेकिन हमेशा उसने हर कदम पर साथ दिया। हालांकि जीवन में कई ऐसे परिस्थितियाँ ऐसा खेल खेल देती हैं कि आपके साथ वो हमेशा नहीं रह पाता।
बिल्कुल सही बात है। मेरे ख्याल से कोई भी व्यक्ति एक अमानत की तरह हमारे पास होता है एक लिमिटेड समय के लिए, और फिर वो अमानत किसी और की अमानत होती है।
हम्म।
तो बस हमारी हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी ये है कि हम उत, उस समय को बहुत अच्छे से मेमोराइज़ करें कि यार वो वो समय बहुत अच्छा था, बस यही हम कर सकते हैं, क्योंकि सारी चीज़ें हमारे हाथ में नहीं होती हैं।
उन लोगों को ईश्वर हमारे जीवन में लेके आता है। बिल्कुल।
Coming back to the point कि शिवम ने बहुत सारी मेहनत करी, मार्केटिंग हेड इनको ऐसे ही टाइटल नहीं दे दिया गया। हम इवेंट कर रहे होते थे सब कुछ और ये वहाँ पर अखबार की खबर लिख रहे होते थे, सब एंजॉय कर रहे होते थे और ये कहते थे अमर यार फोटो दे दो अभी से ही।
हाँ, मैं कार्यक्रम नहीं देखता था।
तो तभी जाके मतलब स्टार्टिंग में हर हर इवेंट का हमारा लगभग न्यूज़ में आता था, जिसका क्रेडिट शिवम को जाता है।
मेरे ख्याल से इतना बहुत है। <laughs> तो अब हम शिवम से कुछ बढ़िया प्यार मोहब्बत वाली, दिल टूटने वाली कविता सुनेंगे, फिर कुछ जीवन के एक्सपीरियंसेस और फिर आपसे विदा लेंगे।
देखिए खुशी का माहौल है, अच्छा है सब कुछ लाइफ में और पॉजिटिव होना चाहिए। तो मैं आपको दिल टूटने वाली तो नहीं सुनाऊंगा, दिल जुड़ने वाली सुनाऊंगा, है ना। तो श्रृंगार की कविता है और आपका लाइफ पार्टनर या आपका जो व्यक्ति आपके जीवन में आपके साथ है उसको डेडिकेट कीजिए। शुद्ध हिंदी शब्दावली में है, पहुंचाइएगा कि चौपाई दोहा लिखूं तुम्हें। जब आपका प्रियतम, आपकी प्रिया आपसे बोले कि मेरे ऊपर कुछ लिखो, मेरा नक्श से शिख तक वर्णन करो, तो एक हिंदी साहित्य का Sanskrit का जो छात्र है वो क्या लिखता है?
नक्श शिक बता दो।
नख से शिख यानी कि नख यानी कि चरणों के नाखून और शिख यानी सिर की शिखा चोटी। तो वहाँ तक लिखने का जब वर्णन करने का कोई बोले तो एक Sanskrit का छात्र कैसे लिखेगा, वो आपके सामने है कि चौपाई दोहा लिखूं तुम्हें, चौपाई दोहा लिखूं तुम्हें, मानस की भाषा लिखूं तुम्हें, मानस हृदय।
स्वागत है।
तो चौपाई दोहा लिखूं तुम्हें, मानस की भाषा लिखूं तुम्हें, तुम कहती नखशिख वर्णन को कैसे अभिलाषा लिखूं तुम्हें, कैसे अभिलाषा लिखूं तुम्हें। और मेरी विपत्ति में संबल बन तुम खड़ी हिमालय जैसी हो, मेरी विपत्ति में संबल बन तुम खड़ी हिमालय जैसी हो, शिव शक्ति समन्वित तुंग शिखर तुम किसी शिवालय जैसी हो। हरि पद से प्रकटित गंगा सी, हरि पद से प्रकटित गंगा सी, वृंदावन की यमुना जैसी, तुम क्षीर सिंधु लक्ष्मीपति का तुम पावन देवालय सी हो, तुम पावन देवालय सी हो। मैं सरस्वती फिर कहूँ तुम्हें या उमा रमासा लिखूं तुम्हें, तुम कहती नक्शिक वर्णन को कैसे अभिलाषा लिखूं तुम्हें।
क्या बात है,
पूरी कविता सुनाऊंगा, आप सुनिएगा, फिर कभी आपको अवसर प्राप्त हो। ये तो एक पैराग्राफ था।
बहुत उम्दा। और इसके अलावा भी मेरे को एक बहुत पसंदीदा है मेरी, जो आपने माँ पर लिखी है। माँ पर मैं लिख सकूँ कुछ औकात नहीं रखता, इन बाजुए हुनर में वो बात नहीं रखता।
बहुत।
तो कभी भी मुझे कुछ लगता है कि माँ के लिए लिखूँ तो मुझे लगता है कि शिवम ने लिख दिया है, तो मुझे लिखने की ज़रूरत नहीं है।
<laughs> माँ पर अ, तो खैर अ, मतलब यदि हम लिखना चाहें और समुद्र को, समंदर को यदि स्याही बना लें और इस पूरे आसमान को अगर हम पेज बना लें, पृष्ठ बना लें, तो मुझे लगता है कि माँ का त्याग और माँ की महिमा को नहीं लिखा जा सकता। और लिखना चाहें तो एक अक्षर है माँ, और यदि लिखना चाहें तो दुनिया की सारी किताबें कम पड़ जाएं। तो मैंने लिखा कि माँ पर मैं लिख सकूँ कुछ औकात नहीं रखता, इन बाजुए हुनर में वो बात नहीं रखता।
बात नहीं रखता,
गीले में खुद थी सोई, सूखे में था सुलाया, जादूगरी से उसकी करामात नहीं रखता। और खुद का निवाला तजकर मुझको ही है खिलाया, खुद का निवाला तजकर मुझको ही है खिलाया, उसकी बराबरी की ज़कात नहीं रखता। माँ पर मैं लिख सकूँ कुछ औकात नहीं रख सकता।
औकात नहीं रखता,
मैं तौल सकूँ जिसके जज्बात मेरी माँ संग, मैं तौल सकूँ जिसके जज्बात मेरी माँ संग, हाँ दिल में कोई ऐसा जज्बात नहीं रखता। माँ पर मैं लिख सकूँ कुछ औकात नहीं रखता।
औकात नहीं रखता। क्या बात है।
मेरे ख्याल से इससे प्यारी कोई बात नहीं कि आपकी लाइंस दूसरों को याद हो जाए।
बिल्कुल।
आपकी दो लाइन और थी वो और सुनाइए, क्योंकि वो हमारे मोहल्ले के बच्चों को याद हो गई थी।
अच्छा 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 अच्छा। और उसमें मेरी मम्मी का नाम भी आता है।
बिल्कुल।
<laughs> तो अगर मैं ये वीडियो दिखाऊंगा तो मम्मी को भी अच्छा लगेगा कि हाँ सभी का उल्लेख किया, सारे मित्रों का, तो मेरा भी उल्लेख आया। कविता, एक कविता चार पंक्तियों के अंदर आपको देश भी मिल जाए और माँ भी मिल जाए। तो ऐसी कविता मैंने लिखी कि सुनो माँ, हर कदम चलने पे तेरी याद आती है। एक सिपाही है जो देश की सीमा पर रक्षा के लिए जा रहा है और वो अपनी माँ से बात कर रहा है। उन भावों को चार पंक्तियों में ऐसे संजोया है कि सुनो माँ, हर कदम चलने पे तेरी याद आती है और इधर सीमा बुलाती है, उधर सीमा बुलाती है। सीमा यहाँ मतलब मेरी माँ का नाम जो है, मेरी मदर का नाम है, तो उसका उल्लेख मैंने किया कि एक तो देश की सीमा और एक माँ। तो सुनो माँ, हर कदम चलने पे तेरी याद आती है, इधर सीमा बुलाती है, उधर सीमा बुलाती है, तेरी गोदी में सोना है मगर मजबूर हूँ मैं माँ, धरा की गोद हर्षण फ़र्ज़ की यादें दिलाती है, धरा की गोद हर्षण फ़र्ज़ की यादें दिलाती है।
क्या बात है, बहुत उम्दा। चलिए अब थोड़ी सी प्यार मोहब्बत की बातों के आगे बढ़ते हैं।
बिल्कुल।
लड़कों को कुछ आप मैसेज देना चाहेंगे या कुछ आपके साथ ऐसा इंसिडेंट आपको याद हो या आपके दोस्तों के साथ कभी कुछ हुआ हो कि लोगों से सीखें और इन चीज़ों में ना फंसें?
अमर, चूँकि बात अभी प्रेम की चल रही थी, तो प्रेम को लेकर ही एक ऐसा इंसिडेंस है जो मेरे एक बहुत करीबी मित्र के साथ हुआ। और चूँकि प्रेम का इसमें दोष नहीं है, लेकिन आपके साथ परिस्थितियाँ कुछ ऐसी खड़ी हो जाती हैं और आपकी यदि मनोस्थिति जो है आप उसको खो बैठते हैं तो आप कई अपराध गलतियाँ कर बैठते हैं अपने जीवन में और उसका खामियाजा फिर भुगतना पड़ता है। तो मेरे एक मित्र के साथ भी यही हुआ। मेरे मित्र के साथ हुआ ये कि वो किसी से बहुत प्रेम करता था और उस लड़की की, उसकी प्रेमिका की कहीं और रिश्ता हो गया, सगाई हो गई, तो वो उससे दूर चली गई। अब देखिए जीवन में ये चीज़ें हैं, लगी हैं। तो उस व्यक्ति के साथ हुआ ये कि उस दौरान उसने उसका पीछा नहीं छोड़ा, बहुत प्रयास किए उसको पा लेने के, उसके पीछे गया, उसको मनाने की कोशिश की, हर संभव प्रयास किया, लेकिन वो नहीं मानी। तो उसने मुझसे भी बहुत अनुनय विनय की, मतलब मुझसे भी बहुत रिक्वेस्ट की कि कैसे भी करके कुछ भी हो सके ये मेरी लाइफ में आ जाए। लेकिन मैं जहाँ तक जो करने में समर्थ था मैंने प्रयास किया, लेकिन मैं भी जो है सक्सेसफुल नहीं हो पाया उसकी हेल्प कर पाने में। मुझे याद आता है उसका वो आ, मासूम चेहरा, उसका वो दुख, उसकी वो पीड़ा जो उस समय वो फील कर पा रहा था और अपनी मनोस्थिति को वो खो रहा था। और उसका फ़ायदा उस समय ऐसे उठाया गया कि उसके साथ एक बहुत बड़ा फ्रॉड हुआ, बहुत बड़ा स्कैम हुआ। हुआ यूँ कि एक अनजान व्यक्ति का उसके पास कॉल आता है और कैसे भी करके कोई भी जानकारी कैसे लीक हुई I don't know, उसने किन किन से बोला जिनके द्वारा ये जानकारी लीक हो गई कि उसका ऐसे ऐसे जो है लाइफ में ब्रेकअप ऐसे हो चुका है। तो हमारी कई बातें ऐसी होती हैं, कई निगेटिविटी ऐसी होती है जो हमें हर किसी के सामने शो नहीं करनी चाहिए। ना जाने कौन किस रूप में आके हमारी ही नेगेटिविटी का फ़ायदा उठा ले।
उसका फ़ायदा उठा ले।
तो वही नेगेटिविटी एक व्यक्ति तक पहुँची और उसने सारी जानकारियाँ उसके प्रति जुटा ली होंगी और उसने उसको कॉल किया और वो व्यक्ति वास्तव में फ्रॉड था। उसने कहा कि मैं तुम्हारे लिए किसी पूजा पाठ का ऐसे आयोजन कर दूंगा।
आपके दोस्त से बोला कोई तांत्रिक बन के।
मेरे दोस्त से बोला हाँ कि मैं आपके लिए ऐसे किसी पूजा पाठ का आयोजन करूँगा, उस व्यक्ति मेरे मित्र से बोलता है, और, और आपको क्या करना होगा कि चूंकि ये लड़की एक विशेष वशीकरण जाल में है और जिस लड़के के साथ ये है उसने इसको फंसा लिया है, तो यदि आपको उसको वास्तविक रूप में पाना है तो पहले उस माया जाल को तोड़ना पड़ेगा।
हम्म। हम्म।
ये मेरे मित्र से उसने बोला।
हम्म।
तो मेरा मित्र उसकी बातों में जो है पूर्ण रूप से विश्वास करने लगा, क्योंकि वो उसके जाल में भी फंस चुका था और उसकी इमोशनली उसका फ़ायदा उठाया।
आ गया। ये बात आपके मित्र ने तब आपको नहीं बताई, तब किसी को भी नहीं बताई, और
मेरे मित्र ने सब झेल लिया, लेकिन मुझे ये बात उसने बाद में बताई।
ये आपको बाद में पता पड़ा ये सब
सब झेलने के बाद किसी से भी शेयर नहीं किया अपनी लाइफ में। और हुआ फिर ये कि उस व्यक्ति ने उससे पैसे की डिमांड कर दी।
जो तांत्रिक बता रहा था।
जो तांत्रिक था, जो पूजा पाठ करने की बात बोल रहा था, उसने बोला कि ये माया जाल तोड़ना पड़ेगा और वो जो तुम्हारी प्रेमिका है वो तुम्हें वापस प्राप्त हो जाएगी, वापस मिल जाएगी, और उसके लिए तुम्हें एक खर्चा आएगा, एक पूजा करनी पड़ेगी। और मेरे मित्र को के सामने उसने लगभग पचास हज़ार रुपये की पेशकश रख दी। अब मेरा मित्र जो है थोड़ा आर्थिक रूप से संपन्न नहीं था, तो उसके लिए पचास हज़ार रुपये काफ़ी ज़्यादा बड़ी बात थी, किसी के लिए भी होगी, उसके लिए बहुत ज़्यादा बड़ी बात थी।
पचास हज़ार रुपये किसी के लिए भी बहुत बड़ी बात होती है।
लेकिन चूंकि उसका प्रेम उससे बहुत ज़्यादा था, वो नहीं चाहता था कि मेरी प्रेमिका का मिसयूज़ या मेरी प्रेमिका के साथ कुछ गलत हो जाए, जो भी व्यक्ति, जिस व्यक्ति के वो संपर्क में है, तो उसको उसके भले के लिए और उसको आ, उस जगह से छुड़ाने के लिए उसने ये दाव खेल दिया।
हम्म हम्म। हम्म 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 हम्म।
उसने कैसे भी करके आ, कुछ लोन लिया और वो ऐसी लोन देने वाली कंपनीज़ के झांसे में फंस गया, जहाँ से फिर उसका शोषण हुआ।
इंस्टेंट लोन वाली जो ऐप होती है।
हाँ, इस प्रकार की जो भी लोन कंपनीज़ हैं, जो भी आपको लोन देने के लिए अप्रोच करती हैं, तो आप उनसे बड़े सावधान रहें, क्योंकि वो धीरे धीरे आपको अपने जाल में फंसा लेती हैं और उनका लोन चुकाना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। उनकी दरें भी काफ़ी अधिक होती हैं। तो मेरे मित्र ने वो लोन ले लिया और उस लोन को लेकर उसने क्षण भर में, मतलब बोलो कि पल भर में उस व्यक्ति के पास पहुंचा दिया अपने बैंक अकाउंट से।
हम्म हम्म।
और उस व्यक्ति के पास जब पहुंचाया तो उस व्यक्ति ने फिर अपना रूप बदल लिया। रूप ऐसा बदला कि उससे बोला कि इतने से काम पूरा नहीं बन पा रहा है, आ, बहुत ज़्यादा भयंकर असर है, आधी पूजा हो चुकी है, अब उससे डिमांड की गई तुम और भेजो।
और चालीस हज़ार भेजो। अब वो फंस गया, उसके पास देने के लिए कुछ नहीं, वो पहले से ही उसमें आ चुका है, कर्जे में आ चुका है, तो फंस गया और वो फिर वो नहीं दे पाया। और जब वो नहीं दे पाया तो फिर उसने धमकियाँ देनी शुरू की उसको।
तांत्रिक ने।
उस तांत्रिक ने मेरे मित्र को धमकियाँ देनी शुरू की कि उसने नंबर ले लिया था मेरे मित्र से, उसकी प्रेमिका का, उसकी लवर का नंबर उसने ले लिया था, कॉन्टैक्ट नंबर, और फिर उसने धमकाना शुरू किया कि मैं इसको कॉल करूँगा। और फिर उसको कॉल किया और उससे बोल दिया कि तुम्हारा जो प्रेमी है वो इस प्रकार से
तुम पे जादू टोना करा।
तुम पर जादू करवाना चाह रहा है। उल्टा मेरे मित्र के साथ ही उसने दाव खेल दिया। और और जितना वो अच्छा था अपनी प्रेमिका की नज़रों में, उतना वो और भी ज़्यादा गिर गया।
पैसे भी ले लिए और बदनाम भी कर।
और इस सब के बाद कर्जे में तो फंसा ही, लेकिन वो उसकी प्रेमिका भी उसको फिर नहीं मिल पाई कभी। और पता नहीं, मुझे नहीं पता उसके उस दिन के बाद से वो मेरे कांटेक्ट में भी नहीं है। भगवान करे कि उसका कर्जा चुक गया हो, मैं उम्मीद ऐसी करता हूँ, लेकिन उसके जीवन में जो हुआ वो किसी और के जीवन में ना हो।
और इससे कई सारी चीज़ें डिप्रेशन और बाकी
डिप्रेशन, बहुत भयंकर डिप्रेशन में आया था और उसने बाद में जाके मुझे बताया, और चूँकि मैं उसकी सहायता नहीं कर पाया, मेरे साथ कुछ कंडीशंस ऐसी थी, मैं नहीं दे पाया, क्योंकि उसके ऊपर जो पचास हज़ार लोन लेने के बाद जो वापस में कर्जा चढ़ा ब्याज मिला के, वो करीब करीब सत्तर अस्सी हज़ार के आसपास था। तो मैं उसको नहीं दे पाया, मैं उसकी सहायता नहीं कर पाया। लेकिन भगवान ने शायद उसकी सहायता करने के लिए किसी को भेजा होगा, मैं ऐसी उम्मीद जताता हूँ और प्रार्थना है उसके लिए। लेकिन मुझे जो भी सुन रहे हैं, किसी से भी प्रेम करें, लेकिन कभी ऐसे जाल में कभी ना फंसे आप।
बिल्कुल बिल्कुल। और मैं तो कह रहा हूँ कोई गारंटी भी दे दे कि लिख के दे दे हम वापस ले आएँगे तो भी मत करो ये चीज़ें।
हम्म।
राइट ये काला जादू और इन सबसे कुछ होता नहीं है बट जब किसी को पता पड़ता है तो आपकी छवि खराब होती है। लोग आपसे ज़िंदगी भर के लिए दूर हो जाएँगे।
सही बात है।
ठीक है। तो किसी अच्छे नोट पर ख़त्म करते हैं कुछ पॉजिटिव सा सुना दीजिए और फिर हम सबको बाय बाय कहेंगे है ना?
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। आ, मैं कुछ अच्छा सा तो सुनाऊंगा, लेकिन उससे पहले आ, एक Sanskrit के कोट्स के द्वारा ही सुनाऊंगा, जिससे चूंकि मैं Sanskrit से हूँ Sanskrit से हूँ तो युवाओं को, अपने फ्रेंड्स को, अपने दोस्तों को आ, एक Sanskrit के द्वारा ही एक सीख दूंगा।
कुछ लोग भी आप कोट कर सकते हैं।
एक श्लोक है कि उदये सविता ताम्रः ताम्रः एवास्तमेति च संपत्तौ च विपत्तौ च महताम एक रूपता। मतलब है कि सूर्य जैसे उगते समय भी लाल रंग का होता है और अस्त होते समय भी लाल रंग का होता है। उदय और अस्त में उसका रूप बदलता नहीं है, सेम होता है। ऐसे ही जो महान लोग होते हैं, जो अपने जीवन में कुछ बड़ा करना चाहते हैं, कुछ हासिल करना चाहते हैं, उनको अपनी विपत्ति के समय और अपनी संपत्ति के समय, अपने दुख के समय और अपने सुख के समय एक रूप होना चाहिए, कभी भी धैर्य को नहीं खोना चाहिए। ये सूर्य से हमें सीख लेनी चाहिए, यही इस श्लोक में समझाया गया। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सभी इस श्लोक को अपने जीवन में चरितार्थ करेंगे। कितनी भी बड़ी विपत्ति आएगी, लेकिन आप कभी अपना धैर्य नहीं खोएंगे।
और कोई गीता से कोई श्लोक जो आपको मतलब, या और भी कोई किसी पाठ्य पुस्तक से?
हम्म। हमारे देश के आदर्श हैं स्वामी विवेकानंद। स्वामी विवेकानंद कठोपनिषद से उनका जो ध्येय वाक्य है, इंग्लिश में बोले मोटो, उनका जो ध्येय वाक्य था उत्तिष्ठत जागृत प्राप्य वरान निबोधत। भारतीय संस्कृति को लेके चले, पूरे विश्व में शिकागो धर्म, विश्व धर्म सम्मेलन हुआ, वहाँ पे भारतीय संस्कृति का परचम लहराया। स्वामी विवेकानंद कहते हैं उत्तिष्ठत जागृत प्राप्य वरान निबोधत, इतनी बड़ी हस्ती कहती है और वो वेदों को लेकर चलती। कठोपनिषद का यह वाक्य उनके जीवन का मोटो था। इसका अर्थ है कि उठो, जागो और श्रेष्ठ लक्ष्य की प्राप्ति तक रुको मत, चलते रहो।
हम्म।
ये चलते रहने की सीख हमारे वेद, हमारी संस्कृति, हमारे शास्त्र हमको देते हैं।
Arise, awake and stop not until the goal is reached.
stop. बिल्कुल।
Okay, तो एक हमारी रिक्वेस्ट है, आप अपने सब्सक्राइबर से, अपनी फैमिली से, अपने फ्रेंड से रिक्वेस्ट कीजिए कि हमारे इस छोटे से प्रयास को अपना सपोर्ट दें और चैनल को सब्सक्राइब करें।
हाँ। अस्तु, इदानीम् अमर महोदयस्य मम अपि इच्छा अस्ति the three A M club इति चैनलं सब्स्क्रैबं करोतु।
<laughs> अब हिंदी और नॉर्मल इंग्लिश में हो जाए।
अमर की गुजारिश है और मेरी भी आप सबसे उम्मीद है, गुजारिश है, रिक्वेस्ट है कि आप इस channel the three M club को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much, बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you so much Shivam अपना समय देने के लिए। आई होप आपको अच्छा लगा होगा।
धन्यवाद। बहुत।